नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं MS Excel 2019 और अभी तक हमने होम टैब, इंसर्ट टैब, ये दोनों जो टैब है और इसके अलावा पेज लेआउट टैब, इन सभी के जो ऑप्शन है, साथ ही हम मैंने आपको सीट बनाना बताया, रो और कॉलम में काम करना बताया, सेल में काम करना बताया, सीट में काम करना बताया, ये सारी चीज़ें हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। अब हम बात करेंगे formula की। तो formula जो टैब है इसके अंतर्गत विशेष रूप से हम सब हमको बात करना है फंक्शन की। तो आपको दो चीज़ सुनने को मिलती है बार बार जब आप एक्सेल पढ़ते हो तो, एक तो मिलता है formula और एक मिलता है फंक्शन। दोनों में अंतर क्या है? देखिए, formula और फंक्शन जो है काम एक ही करते हैं, पर जो फंक्शन होते हैं वो प्री डिफाइन होते हैं। प्री डिफाइन का मतलब होता है, ये जो होते हैं प्री डिफाइन का मतलब होता है पहले से इनकी डेफिनेशन दे दी गई है एक्सेल में। जैसे कि हम अगर बात करें पहले से जो फंक्शन है, जैसे सम है, मैक्स है, मिन है, काउंट है, ये सब क्या है, ये सब फंक्शन है। इनका नाम पहले से मतलब डिफाइन है और इनका काम भी पहले से डिफाइन। कैसे? जैसे सम है तो ये टोटल करने का काम करेगा। सम का काम क्या होगा? ये जो है टोटल करने का काम करेगा। मैक्स जो है यहाँ पे क्या काम करेगा? मैक्सिमम, मतलब एक प्रकार से सबसे बड़ी वैल्यू, मैक्स जो सबसे बड़ी वैल्यू है सीरीज़ में उसको निकालेगा। मिनिमम जो, जो मिन है वो सबसे छोटी वैल्यू निकालेगा। काउंट कंप्लीट नंबर को गिनकर बताएगा। एवरेज भी होता है जो कंप्लीट नंबर का एवरेज निकाल कर बताएगा। तो हमने बात करें फंक्शन की, फंक्शन मतलब क्या है? फंक्शन का मतलब है प्री डिफाइन, यानी कि पहले से जिनकी डेफिनेशन एक्सेल में दे दी गई है। पर formula, formula का मतलब होता है यूज़र डिफाइन। यूज़र डिफाइन का मतलब क्या होता है? यूज़र डिफाइन का मतलब होता है जिनकी डेफिनेशन यूज़र खुद अपनी ज़रूरत के अनुसार लिखता है। कैसे? अब दोनों का जो कॉमन चीज़ है वो इक्वल से शुरू होगा, ठीक है। यहाँ मैं इक्वल लिख देता हूँ, जैसे इक्वल से ये शुरू हुआ, ठीक है, तो इक्वल से शुरू हो गई, मतलब या तो formula आप यूज़ करो या तो फंक्शन, दोनों की शुरुआत किससे होगी? इक्वल के साइन से। पर यूज़र डिफाइन अगर हमारी मर्जी से हमको काम करना था हमको formula यूज़ करना होता है, और यदि हमको पहले से जो डिफाइन एक्सेल में उसके अकॉर्डिंग अगर काम करना तो हमको फंक्शन दे दिए गए हैं। फंक्शन बहुत ही वैरायटी में, मतलब बहुत अधिक कैटेगरी में देखने को मिलते हैं फंक्शन एक्सेल के अंतर्गत। हम जो है यहाँ से सभी कैटेगरी को देखेंगे, परंतु उन कैटेगरी में से हम जो है जो मुख्य इंपॉर्टेंट जो फंक्शन होते हैं उन फंक्शन को ही हम यहाँ पे देखने वाले हैं, क्योंकि सभी फंक्शन को हम जो अनावश्यक देखेंगे वो उसमें हमारा टाइम वेस्ट होगा और काम के नहीं होने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पे अभी तो मैं आपको फंक्शन और formula Complete बताऊंगा, उसके बाद मैं हर एक फंक्शन और हर एक जो फॉर्मूले उससे रिलेटेड आगे एक एक प्रैक्टिस शीट आपको बताऊंगा, ठीक है। तो वो भी आपके सामने आने वाली है। तो पहले तो देखिए formula का मतलब समझे आप, दोनों ये भी इक्वल से शुरू होगा और फंक्शन भी इक्वल से शुरू होगा, ठीक है। दोनों के अंदर सेल एड्रेस भी आते हैं, परंतु formula में यूज़र डिफाइन होता है। कैसे? जैसे मान लो इक्वल लगाए हमने अब मान लो, चलो मैं यहाँ कहीं लगा के बताता हूँ आपको। चलिए यहाँ पे देखते हैं, ये हमने 25 लिखे, 20 लिखे और ये लिखे, ठीक है। अब ये तीन चीज़ें हमको जोड़ना है और ये चीज़ें हमको यहाँ पे भी दे दी गई है। मान लो ये हमने यहाँ पे भी लिया है। अब दोनों के लिए Formula और फंक्शन क्या होगा, देखिए Formula की शुरुआत होगी इक्वल से और यहाँ हम सिंपल लगाएंगे क्या, सेल एड्रेस निकालना आपको बनता होगा, मैंने पहले बता चुका हूँ। जो कॉलम है और रो से मिलकर क्या बनता है, सेल, और प्रत्येक सेल का एक एड्रेस होता है जो कॉलम नंबर और रो नंबर से बनता है। तो बी में हम चले और एट में, तो पहले वाला जो 25 उसका एड्रेस क्या हो जाएगा, बी एट। आपको दिखता होगा यहाँ अगर मैं क्लिक करूँ तो, तो बी एट है यहाँ पे नज़र आ रहा है, ठीक है। उसके बाद जब मैंने देखिए लिख दिया बी एट के बाद क्या लिखना है, बी नाइन लिखना है, ठीक है। और बी नाइन के बाद हमको क्या लिखना है, प्लस लगा के बी टेन लिखना है। अभी जो प्लस लगा रहा है वो हमारी मर्जी से लगा रहे हैं हम, ठीक है। ये पहले से डिफाइन है क्या, नहीं। चाहे तो हम वहाँ माइनस भी लगा सकते, चाहे तो वहाँ इंटू लगा सकते थे, डिवाइड लगा सकते थे, या फिर और कोई साइन को हम लगा सकते थे, जैसे कैलकुलेशन करना है, परसेंट निकालना है, बहुत सारी चीज़ें इसमें हो सकती है। तो ये मैनुअली हो रहा है, यानी कि यूज़र के द्वारा डिफाइन हो रहा है, इसलिए इसको क्या बोल रहा है, Formula. इसको हम एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ सेवेंटी फाइव आ गया। पर इसी काम को यहाँ करने के लिए एक दिया है सम, जिसका काम होता है टोटल नंबर को जोड़ना होता है, यानी कि जितने भी नंबर उसके अंदर दिए गए हैं उनको जोड़ना होता है। तो इसमें देखिए सी में है हम सी एट में, तो सी एट हमने लिख दिए और सी एट और लास्ट वाला सेल का एड्रेस लिखते हैं, बीच में लगाना है कॉलन। आप ध्यान से देखिए कॉलन है, कॉलन मतलब होता है डबल डॉट, जो कॉलन डैश होता है ना उसको बोलते हैं कॉलन, ठीक है। सेमी कॉलन नहीं लगाना, कॉलन लगाना। अब हम लास्ट वाला देंगे यानी कि सी टेन और ब्रैकेट को बंद कर देंगे। हमने कोई भी चीज़ यहाँ नहीं दी है, प्लस करना है माइनस करना, जो सारे काम करेगा वो फंक्शन करेगा, क्योंकि उसकी डेफिनेशन पहले से एक्सेल ने डिफाइन कर दिया है। तो यूज़र डिफाइन, देखिए दोनों का आंसर सेम आ रहा। तो अब दोनों जब काम सेम कर रहे हैं तो हमको ज़रूरत क्यों पड़ती है? देखिए कुछ चीज़ों के लिए फंक्शन पहले से डिफाइन कर दिए गए हैं, परंतु जो चीज़ के लिए फंक्शन पहले से डिफाइन है उनके लिए हम Formula बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने वाले। क्यों? क्योंकि हमारा टाइम वेस्ट होगा। हम Formula उन्हीं चीज़ के लिए यूज़ करेंगे जो फंक्शन में डिफाइन नहीं है। इसका मतलब है कि यूज़र को कभी-कभी रिक्वायरमेंट हो जाती है कि प्री डिफाइन फंक्शन वो काम नहीं कर पाते, तो वो जो है अपनी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए Formula को डिफाइन करता है। तो आपको समझ में आ गया होगा दोनों में अंतर, फंक्शन और Formula में। चलिए हम जो है यहाँ पे एक एक करके सारे फंक्शन को हल करते हैं। और Formula कहाँ यूज़ होने वाले हैं, Formula आपको ज़रूरत के अनुसार, यानी कि जब हम सीट बनाएंगे ना, सीट आपको मैं सारी सीट कम से कम दस सीट में बनाना बताऊंगा आपको, तो दसों सीट के जो वीडियो है अलग-अलग आ जाएंगे और कंप्लीट एक सी मतलब एक वीडियो भी आपको मैं दे दूंगा। तो आपको जैसी मर्जी आप देख सकते हैं, सारी चीज़ें मैं प्रोवाइड कर दूंगा। चलिए मैं Formula और फंक्शन यहाँ समझा दिया आपको, I hope आपको समझ में आया होगा Formula और फंक्शन। फंक्शन को एक एक करके हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं। तो हम चल रहे हैं Formula जो टैब है उसके अंदर। तो आप ध्यान से देखिए यहाँ सबसे पहले दिया है इंसर्ट फंक्शन। इसके अंतर्गत आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेगी, तो इंपॉर्टेंट चीज़ हम देखने वाले हैं। इंसर्ट फंक्शन का मतलब क्या है?
मान लो इनको हमको जोड़ना है तो यहाँ इंसर्ट फंक्शन का एक डायलॉग बॉक्स आता है। देखिए ये ध्यान से देखिए, कभी-कभी आपको एग्जाम में लिखने का जाता है, मान लीजिए आप कोई कोर्स कर रहे हो तो उसमें आप जो है आपको बोला जाएगा ये फंक्शन को कैसे इंसर्ट करते हैं एक्सेल सीट में, तो आपको इंसर्ट Formulas टैब में जाना है, इंसर्ट फंक्शन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। और उसके बाद आपको कहाँ जाना है, डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले होगा, इसमें आपको फंक्शन की लिस्ट दिख रही है। देखिए अब कौन सा फंक्शन चाहिए यहाँ पे आपको, देखिए अब आप ये मत सोचिए कि इतने ही फंक्शन क्यों दिख रहे हैं यहाँ पे, फंक्शन तो बहुत सारे हैं। तो फंक्शन इतने इसलिए दिख रहा है क्योंकि देखिए यहाँ पे अभी रिसेंटली उपयोग किए वाले हैं। पर यदि हम यहाँ पे चलें, इसमें सेलेक्ट आ कैटेगरी, कैटेगरी में चलोगे तो देखिए ऑल में सभी फंक्शन आ गए। देखिए बहुत सारे फंक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ऑल के अलावा हम चलते हैं फाइनेंशियल में, तो फाइनेंशियल से रिलेटेड फंक्शन देखने को मिलेंगे, डेट एंड टाइम के फंक्शन देखने को मिलेंगे, इसके अलावा मैथ्स और ट्रिग्नोमेट्री के मिलेंगे, साथ ही आप स्टैटिस्टिकल के देख सकते हैं, ठीक है, lookup, reference, database, text, logical, information, ये सब प्रकार के जो फंक्शन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो ये देखिए ध्यान से आप देखिए, चलिए मैं उदाहरण के तौर पे मोस्ट रिसेंटली में चलते हैं, मोस्ट रिसेंटली यूज्ड, तो हम सम चलते हैं। देखिए सम को हमने क्लिक करें और सम की डेफिनेशन भी इधर है, add all the number in a range of cell, cell की जो कंप्लीट रेंज होगी उसके सभी नंबर को ये जोड़ने का काम करेगा कौन, सम। और हमको ऐसे लिखना पड़ेगा, लिखने का तरीका क्या है, इक्वल लगाना ही है, ठीक है। अच्छा रुकिए, यहाँ पे हम खाली रहने देते हैं और इंसर्ट फंक्शन में चलते हैं और सम में चलते हैं। तो देखिए यहाँ सेल की रेंज बोल रहा है, मतलब आपको नंबर वन नंबर टू जो भी है आप यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। तो देखिए उनने खुद ब खुद तो ले आया है, जैसे देखिए सी एट से सी एलेवन तक, सी एट मतलब देखिए यहाँ से सी एट में और लास्ट वाली वैल्यू आपकी सी एलेवन में, और आप ओके कर सकते हैं। तो देखिए आपको कुछ नहीं करना पड़ा, देखिए यहाँ पे आपका फंक्शन लग चुका है, आपको कुछ लिखना पड़ा क्या, नहीं। आप इस फंक्शन को देख सकते हैं Formula बार में, ये चीज़ तो मैंने पहले बताया आपको कि Formula बार वही दिखाएगा जो सेल में लिखा है। अब सेल में क्या लिखा है वो डिपेंड करता है, वैल्यू लिखी है या फंक्शन। यदि ओनली वैल्यू लिखी है तो आपको वैल्यू बस दिखेगी, यदि खाली है तो खाली दिखेगा, पर यदि वैल्यू और फंक्शन दोनों है तो वो फंक्शन को दिखाएगा। Formula है तो Formula को भी दिखा सकता है फंक्शन के बदले में। तो उसकी फर्स्ट प्रायोरिटी होती है कि Formula बार मतलब फंक्शन या Formula को ही दिखाएगा, यदि फंक्शन या Formula नहीं है तो वो वैल्यू को दिखाएगा, ठीक है, समझ गए आप। चलिए फंक्शन इंसर्ट करना आपको समझ में आया। ये तो मेनू मतलब मैनुअली हो गया, मतलब एक प्रकार से हम बोले यहाँ से गए हम और ये क्लिक करें तो फंक्शन ऐड हो जा रहा है। और इसकी शॉर्टकट की आप ध्यान से देखिए शिफ्ट प्लस एफ थ्री है, क्या है, इंसर्ट फंक्शन की, ये कभी कभी पूछ लेता है। अब कुछ चीज़ें होती है जो चीज़ मैं पहले बता चुका हूँ, sum, average, count, max, min, ये रिसेंटली मतलब ज़्यादातर यूज़ होने वाले हैं। इनका उपयोग हम पहले भी यहाँ देखिए होम टैब में आप गए होंगे तो यहाँ पे मैंने आपको इसमें पांचों ऑप्शन बता चुका हूँ, ठीक है। तो हम यहाँ पे भी इसका उपयोग करेंगे, पर ये जो है आपके देखिए ऑटो सम के अंतर्गत आ रहा है, पर यहाँ ये अलग-अलग ग्रुप में मिलेंगे। जैसे कि रिसेंटली यूज़ में आपको ये मिल जाएंगे, अभी अभी हमने जो यूज़ करे हैं, दिख रहा है आपको।
फाइनेंशियल में आपको फाइनेंशियल से रिलेटेड मिल जाएंगे, लॉजिकल है, टेक्स्ट है, डेट एंड टाइम है, लुकअप एंड रेफरेंस है, मैथ्स और ट्रिग्नोमेट्री है। उसके अलावा और देखिए आप स्टैटिस्टिकल है, इंजीनियरिंग है, क्यूब है, इंफॉर्मेशन है, कंपेटिबिलिटी है, वेब है। अब इतनी सारी कैटेगरी दिख रही है, क्या सभी सभी पढ़ना है हमको? बिल्कुल नहीं पढ़ना है। आपको ध्यान में बस रखना है कौन कौन से प्रकार होते हैं, हमको यहाँ पे मुख्य इंपॉर्टेंट पढ़ना है। तो हम एक न्यू सीट ले लेते हैं नीचे चलकर, ये न्यू सीट मैंने लिया और यहाँ मैं कर लेता हूँ, यहाँ हेडिंग डाल लेंगे अपन क्या, फंक्शन और Formula. फंक्शन पढ़ रहे हैं हालांकि हम, तो यहाँ हम डाल लेते हैं सीरियल नंबर। क्या डाल लेते हैं? सीरियल नंबर। चलिए सीरियल नंबर पहले तो हम डाल लेते हैं कैटेगरी। क्या डाल लेते हैं? कैटेगरी। और एक जो रो है उसको इंसर्ट कर देते। क्यों इंसर्ट कर देते? क्योंकि हमको यहाँ पे हेडिंग लिखना है। कैटेगरी के बाद हमको लिखना है सीरियल नंबर। सीरियल नंबर कौन कौन से पढ़ना है, और यहाँ लिख लेते हैं हम फंक्शन के नेम। अब फंक्शन ऐसे नॉर्मल लिख लीजिए। उनकी डेफिनेशन की अगर बात करें तो डेफिनेशन मैं बताते जाऊंगा, आप नोट कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे हम लिख लेंगे टास्क, मतलब इतने वाले इतने वाले भाग में हम क्या कर लेते हैं, होम टैब में गए, इसको मर्ज करें और यहाँ लिख लेते हैं हम वर्किंग। अब देखिए ये तो हो गया हमारा क्या, इसको अगर मैं हेडिंग बनाना चाहूँ तो हेडिंग भी बना सकता हूँ, थोड़ा सा मैं बोल्ड कर दूँ। ये सारे काम जो है आप मतलब अच्छे से करके देख लीजिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें तो मैं बता चुका हूँ आपको पहले भी। तो सबसे पहले जो कैटेगरी देखने को मिली, पहले हम सीरियल नंबर लिख लेते हैं। सीरियल नंबर हम यहाँ पे वन से लेकर आगे तक चल लेते हैं। चलिए वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। ये तो आपके बेसिक जो फंक्शन है वो देखने को मिलेंगे। बेसिक फंक्शन मैं पहले बता चुका हूँ। चलिए यहाँ पे मैं इसका नाम बेसिक लिख देता हूँ और इसमें हम जो है अलाइनमेंट इसका सेंटर कर देते हैं। चलिए बेसिक फंक्शन में आप सबसे पहले देखिए, पहले नंबर का जो फंक्शन आता है सम आता है, फिर आता है काउंट आता है, फिर आता है एवरेज, उसके बाद आता है मैक्स और फिर मिन। आप ध्यान से देखिए, ये देखिए बीस बेसिक फंक्शन में ऑटो सम के अंतर्गत sum, average, count, max, min, ये पांचों आ गए। अब इन पांचों का काम क्या है? सम का मतलब होता है टोटल निकालना, काउंट का मतलब होता है ये काउंट यानी गिनने का काम करेगा, कंप्लीट सेल ऑफ रेंज जो होगी उसमें कंप्लीट नंबर कितने लिखे उसको गिनेगा, और ये जो है एवरेज निकालने का काम करेगा, ये maximum value, return maximum value है ना, और ये जो है मिनिमम वैल्यू। तो सम बस का जो नाम है बदल रहा है, बाकी सब तो है अपने मीनिंग के अनुसार काम कर रहे हैं। मान लो हम यहाँ लिख देते हैं ट्वेंटी सिक्स, यहाँ लिख देते हैं ट्वेंटी फाइव, ये लिख दिए हमने, ठीक है, ठीक, ये लिखे। अब देखिए हमारे पास में एक दो तीन चार पाँच छः वैल्यू लिखी और छः वैल्यू को हमको टोटल चाहिए ऐसे मतलब हॉरिजॉन्टल में यहाँ पे, तो हम इक्वल लगाएंगे और क्या लगाएंगे, सम। सम हमने जैसे लगाए तो आप ध्यान से देखिए सम लगाए हैं तो ब्रैकेट हमको स्टार्ट करना होता है, इक्वल साइन लगाना पड़ेगा, सम जो फंक्शन है वो भी लगाना पड़ेगा जो नाम दिया है। अब यहाँ सेल दिया है, देखो सेल का एड्रेस ई वाले कॉलम में है हम और थ्री, तो ई थ्री हम पहले सेल का एड्रेस लिखेंगे ई थ्री।
अब सीधे हमको लास्ट सेल का एड्रेस लिखना पड़ता है जे थ्री, तो यहाँ कॉलन लगाना है और आपको लिखना है जे थ्री, ठीक है। ये देखिए जैसे ही आपने इक्वल लगाए, सम लगाया, ब्रैकेट स्टार्ट करके ई थ्री यानी कि पहला कॉलम लिखे और लास्ट में लिखे जे थ्री, तो कॉलन लगाना है, जे थ्री लिखना है और फिर ब्रैकेट बंद करना है। तो जैसे आपने लगाया हो जो सेल एड्रेस यहाँ लिखे हो, अगर उसके अनुसार यहाँ सिलेक्शन पॉइंट आ जाता है, इसका मतलब आपने सही लिखे हो। और जब आपने सही लिखे तो आप क्या करोगे, एंटर। सम, सम मतलब होता है कंप्लीट सेल जो रेंज है उसका टोटल निकालने का काम करेगा सम। फिर से देखिए इक्वल लगाए, सम लिखना है, ब्रैकेट स्टार्ट करें, पहले सेल का address, cell address I hope आपको बनता होगा कैसे निकालते हैं, ई थ्री, फिर लास्ट में है क्या, जे थ्री, तो बीच में कॉलन लगा के दोनों को लिखना है और ब्रैकेट बंद करके आपको एंटर करना है। टोटल नंबर आ जाए मतलब कंप्लीट ऐड हो जाएगा टोटल। अब यही चीज़ का हमको नीचे चाहिए, यहाँ मैं कंप्लीट क्या लिख देता हूँ, यहाँ ये सभी चीज़ों को मैं यहाँ पे कंप्लीट लिख देता हूँ। तो यहाँ देखिए अभी तो इनने जोड़ कर बताया है टोटल करके, अभी हम चाह रहे हैं कि ये कितने सेल में डाटा लिखा है उनको काउंट करके बताए। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको काउंट लिखना है और मेथड वही है, पहले सेल का एड्रेस यानी कि हम कहाँ पे है अभी ई, देखिए सेल का एड्रेस बदल चुका है, ई वाले कॉलम में तो है पर ई फोर में पहुँच गए। देखिए काउंट कहाँ लिखा, ई फोर में, और लास्ट में जे फोर है, दिख रहा है। तो आपको लगाना है ई फोर, कॉलन लगाना है और फिर लिखना है जे फोर, ये आपने लिखे और आपको एंटर करना है। एंटर करें तो टोटल नंबर ऑफ सेल कितने हैं, सिक्स, और टोटल नंबर जो रेंज है उसकी टोटल जो आ रही है वन फिफ्टी थ्री। तो यहाँ ये काउंट जो है नंबर ऑफ सेल को गिनने का काम करेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है एवरेज, तो एवरेज मतलब औसत निकालेगा ना। चलिए यहाँ पे हम लिखेंगे सिर्फ average, A V E R A G, इस प्रकार से आपको स्पेलिंग सही लिखना, नीचे भी आ जाती है आपको इंडिकेशन के लिए। और आपको करना क्या है, पहला सेल का एड्रेस आप ई वाले कॉलम में तो है, यहाँ पे हम फाइव में चलना, देखिए फाइव में आ गए नेक्स्ट में, तो आपको लिखना ई फाइव और कॉलन लगाना है और फिर लिखना जे फाइव। तो जो चीज़ें हम किस में लिख रहे थे सम में, बस नाम आपका चेंज हो रहा है एवरेज, और जो आउटपुट है वो बदल रहा है। अब आप ध्यान से देखिए ये जो है ज़्यादा कम ज़्यादा कम वैल्यू है, सबका एवरेज जो आ गया है ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव आ गया है। अभी कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है, आपने ध्यान से देखो, देखिए इस प्रकार से भी आ जाता है, मतलब जो डेसिमल पॉइंट के बाद जो संख्या है ज़्यादा हो जाती है। तो आप यहाँ चलना है आपको नंबर वाले सेक्शन में होम में, और ये देखिए यहाँ पे डिक्रीज डेसिमल पॉइंट, इस प्रकार से आप घटा सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप एक रहने से एक रहने दे, स्टैंडर्ड होता है दो रहने देना, ठीक है। नेक्स्ट है मैक्स। मैक्स का मतलब क्या होता है, मैक्स का मतलब होता है बड़ी संख्या निकालना। इसमें से बड़ी संख्या कौन सी है, अभी देखो दो बड़ी संख्या है, अगर हम मान लो यहाँ बड़ी संख्या ट्वेंटी नाइन कर देते हैं तो हमारी बड़ी संख्या निकल कर आती कि नहीं देखते हैं हम। तो ओनली आपको मैक्स लगाना है, सेल एड्रेस सेम एस आपको सम जैसे निकाले थे हमने वैसे लगाना है। तो ई कौन सा है, ई सिक्स, ई सिक्स से लेकर जे सिक्स, इस प्रकार से हमको क्या करना है, एंटर करना है। तो आप ध्यान से देखिए यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन सबसे बड़ी है। मान लो मैं किसी सेल में जाकर ट्वेंटी, थर्टी कर देता हूँ तो देखिए आउटपुट बदल रहा है। अब हमने ये चीज़ भी देखें, सम अगर हमने कर दी एक बार तो एक बार हम फिर से वैल्यू बदलते हैं। जैसे मान लो हम थर्टी फाइव कर दे हैं तो देखिए यहाँ वैल्यू चेंज हो रही। अब यहाँ पे तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे हम सेल की संख्या बढ़ाएंगे तो ही काउंट चेंज होगा, ठीक है। एवरेज में हम अगर कोई आ, संख्या बढ़ाते हैं, जैसे हम लग देते सिक्सटी टू, तो यहाँ एवरेज कितना आ गया, थर्टी वन पॉइंट एट आ गया। यदि हम यहाँ पर रख देते हैं थर्टी फाइव तो देखिए थर्टी फाइव मैक्सिमम वैल्यू आ गई। इसी प्रकार यहाँ सबसे छोटी वैल्यू निकलेगी, तो आपको सिर्फ लगाना है मिन, एम आई एन, ठीक है, एम आई एन लगाना है और आपको ब्रैकेट स्टार्ट करना है और कौन सा सेल है, ई सेवन है। देखिए ई सेवन है, ई सेवन से लेकर जे सेवन, इस प्रकार से आपने ब्रैकेट को बंद करें तो देखिए आप ध्यान से देखिए ट्वेंटी फोर आ गया। मान लो ट्वेंटी फोर के बदले में और कुछ हो सकता तो जैसे मान लो यहाँ मैं ट्वेंटी लिख देता हूँ तो देखिए सबसे छोटी संख्या ट्वेंटी है। तो कंप्लीट सेल रेंज है उसमें से सबसे छोटी संख्या को निकाल कर दिखाएगा कौन, मिन। कंप्लीट सेल रेंज में से सबसे बड़ी संख्या को निकाल कर दिखाएगा मैक्स। कंप्लीट सेल रेंज में से एवरेज निकाल कर दिखाएगा। कंप्लीट सेल रेंज में जो सेल की संख्या उसको गिनकर बताएगा काउंट। सम जो है कंप्लीट सेल रेंज को जोड़कर बताएगा, मतलब जो नंबर्स लिखे उनका। आई होप आपको बेसिक फंक्शन समझ में आए होंगे, ठीक है। बेसिक हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम बात करते हैं, चलिए इनको मैं थोड़ा ऑटो फिट कर दूं, तो ऑटो फिट करना तो आपसे बनता ही होगा। देखिए इस प्रकार से ऑटो फिट थोड़ा सा इस प्रकार से थोड़ा दूर कर देते हैं, ठीक है, ए फोर में आपको समझ में आ जाए। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे आ, कुछ फंक्शन और होते हैं जो कि आपको देखने चाहिए। तो हम सबसे पहले यहाँ क्या देखते हैं, लॉजिकल फंक्शन देखते हैं। अब हम जो नेक्स्ट जो देखने वाले हैं, क्या देखने वाले हैं, लॉजिकल फंक्शन। लॉजिकल फंक्शन में आप देखेंगे छठवा मतलब छः सात आठ नौ, ठीक है, इस प्रकार से हम जो है चार पांच फंक्शन देखेंगे। सबसे पहले तो इफ़ देखेंगे, फिर देखेंगे एंड, फिर देखेंगे और, फिर देखेंगे अच्छा यहाँ पे नीचे हम देखेंगे नॉट. तो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शन है लॉजिकल वाले, ठीक। तो इफ़ करता क्या है, इफ़ मतलब होता है कंडीशन के अकॉर्डिंग ये काम करेगा। एंड जो है, एंड मतलब आ, सभी कंडीशन, ऑल कंडीशन यहाँ पे ट्रू होना चाहिए, ठीक है। जबकि इफ़ में कोई एक कंडीशन ट्रू है तो काम कर ले, और में भी कंडीशन के अकॉर्डिंग काम करेगा, परंतु ओनली वन कंडीशन अगर सही है तो वो काम कर लेगा। और ये जो है अपोजिट काम करता है, मतलब जो नॉट है, सिंपल सी बात है, नेगेटिव वैल्यू ये निकाल कर दिखाएगा। सिंपल सी बात है, आप किसी चीज़ के पहले नहीं लगा दोगे तो जो आंसर सही होना है वो गलत होगा, और जो आंसर गलत होना है वो सही होगा। क्यों? क्योंकि पहले ही नहीं लगा दिया गया है। तो चलिए चारों फंक्शन के बारे में हम यहाँ पे पढ़ते हैं। सबसे पहले मान लो कोई व्यक्ति है, उसकी एज है, एज कितनी है 18, ठीक है। अब एज हो गई 18, अब 18 है तो वो वोट डाल सकता है या नहीं डाल सकता, ये हमको चेक करना। मान लो यहाँ पे 17 भी हो सकता है, मान लो यहाँ पे 19 भी हो सकता है, या फिर यहाँ पे 50 हो सकता है। ये सेल की वैल्यू बदल सकती है, परंतु हमको फंक्शन लगाना है इस सेल के एड्रेस पर। कौन सा है ये, एफ नाइन है। देखो इतना ध्यान से, एफ वाले कॉलम में चले और 9 वाली रो में हम चले तो क्या दिख रहा है यहाँ पे, एफ नाइन। हम लगाते हैं यहाँ पे सिर्फ इफ़। इफ़ का मतलब होता है यदि। अब ब्रैकेट स्टार्ट हो गई होगा, इक्वल का साइन भी लगेगा, ब्रैकेट मतलब फंक्शन का नाम भी आएगा और ब्रैकेट भी स्टार्ट होगा। अब आप नीचे ध्यान से देखिए, नीचे आ रहा है लॉजिकल टेस्ट। लॉजिकल टेस्ट का मतलब इस सेल एड्रेस में जो लिखा है उसको आपको टेस्ट करना है, फिर कॉमा लगा कर आपको ट्रू वैल्यू देना है। अगर वो सही है तो ट्रू वैल्यू आ जाएगी। यदि वो कंडीशन आपकी गलत है, यानी कि लॉजिकल टेस्ट में जो दी है वो कंडीशन गलत है तो फॉल्स वैल्यू, यानी कि हाँ या ना। जैसे आपको घर से आप निकलते हैं तो आपको शर्त लगा के भेजते हैं कि अगर आप ट्यूशन जा रहे हो, कोचिंग जा रहे हो या फिर आप कॉलेज जा रहे हो तो आप सीधे से कॉलेज जाओगे और पढ़कर वापस आओगे तो आपको नेक्स्ट डे जाने दिया जाएगा, नहीं तो नहीं जाने दिया जाएगा। इसका मतलब है लॉजिकल टेस्ट आपका सही है तो ट्रू वैल्यू, नहीं तो गलत वैल्यू। तो आप अपने अनुसार भी शर्त लगा के देखिए। जैसे मान लीजिए आपने खाना खाए हो तो एनर्जी मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगी, ठीक है। तो ऐसे ही आप देख सकते हैं कि एक जो इफ़ है उसी प्रकार काम करता है। तो हमको सेल एड्रेस ध्यान रखना है। सेल एड्रेस कौन सा है, इफ़ कौन सा, ये वाला एफ नाइन। तो एफ नाइन बड़ा क्यों लगा रहा है बड़ा, क्योंकि 18 हम कंडीशन लगा रहा है तो 18 से बड़ा भी रहेगा तो वोट दे सकता है और 18 के बराबर भी है तो वोट दे सकता है। कौन सा, ये सेल। इस सेल में कुछ भी वैल्यू हो सकती है। अभी 50 है, हमको फ़र्क नहीं पड़ता कितनी है, पर हमको ध्यान रखना है कि बड़ा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए किसके, 18 के। जो एफ नाइन सेल है वो बड़ा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए किसके, 18 के। अगर ये कंडीशन आपकी सही हो जाती है, मतलब बड़ा है या बराबर है, तो सिंपल सी बात है, कॉमा लगाएंगे और नीचे हमको देखिए यहाँ दिख रहा है वैल्यू इफ़ ट्रू. तो अभी हमको मैनुअली प्रिंट करना, मतलब हमारी मर्जी से प्रिंट करना है। हमारी मर्जी से प्रिंट करना था हम लगाएंगे डबल कोट। इसका मतलब है हम कोई भी स्ट्रिंग को अगर लिखना चाहें तो हम लिख देते हैं डबल कोट के अंदर, तो हम लिख देते हैं यू कैन वोट, ठीक है। ध्यान से देखिए एफ नाइन, इसका मतलब ये वाला सेल, ये देखिए एफ नाइन अगर बड़ा है, यानी बड़ा का निशान बड़ा है या बराबर है किसके, 18 के, तो अभी बड़ा है तो यू कैन वोट जो है ट्रू है, तो मतलब यू कैन वोट जो है प्रिंट हो जाना चाहिए। पर यदि ये 17 भी हो सकता है तो इसके लिए गलत कंडीशन हम लगाएंगे ना। तो देखिए अगर ये कंडीशन सही है तो यू कैन वोट मतलब ट्रू वैल्यू, और अगर कंडीशन गलत है तो वैल्यू इफ़ फॉल्स, मतलब डबल कोट में अभी भी देना है, कॉमा लगा के यू कांट वोट, क्या लिखना है, यू कांट वोट, मतलब वोट नहीं डाल सकते। अब दोनों कंडीशन हो गई, इसका मतलब देखिए हमारा फंक्शन का नाम इक्वल का साइन हो गया, फंक्शन का नाम हो गया, लॉजिकल टेस्ट भी हो गया, कॉमा लगाए, ट्रू वैल्यू हमने लिख दिए, तो फंक्शन मतलब जो ट्रू वैल्यू है वो है स्ट्रिंग, स्ट्रिंग को लिखने के लिए डबल कोट यूज़ करते हैं, दूसरी स्ट्रिंग को लिखने के लिए बीच में कॉमा लगाते हैं और डबल कोट उसमें भी लिखना पड़ता है, ठीक है, और ब्रैकेट बंद कर दो और आप करना है एंटर। अब ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आपको एज जो है फिफ्टी है अभी, तो फिफ्टी है तो यू कैन वोट, और यदि हम कर देते हैं हंड्रेड तो हंड्रेड भी तो हो सकती है किसी की, तो, तो भी वोट डाल सकता है, ट्वेंटी है तो भी वोट डाल सकता है, पर एटीन है यहाँ पे वोट डाल दिए, यहाँ परंतु हम सत्रह डालेंगे तो देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जा रहा है यू कांट वोट, क्योंकि हमने दिए थे यदि एफ नाइन बड़ा है या बराबर है किसके एटीन के, तो ट्रू वैल्यू में आना चाहिए यू कैन वोट, और यदि वो बड़ा या बराबर नहीं है तो क्या आना चाहिए यू कांट वोट। तो अभी बड़ा बराबर है क्या, नहीं, तो नेक्स्ट आंसर आ रहा है फॉल्स वाला यू कांट वोट. तो आप समझ गए यहाँ पे इफ़ का मतलब क्या है, इफ़ मतलब होता है शर्त के अनुसार, यानी कि कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको काम करना है। मतलब वही बात होती है ना कि मेहनत करोगे तो आपका जो फ्यूचर है वो अच्छा रहेगा, नहीं तो कोई बात ही नहीं है, सिंपल सी बात है। आप जो है वैसे जो घूम रहे हो आप आज मतलब जो आपकी आरामदायक ज़िंदगी जी रहे हो तो वैसी ज़िंदगी आपको बाद में नहीं मिलना। तो या तो पहले आप जो है थोड़े से मेहनत कर लीजिए तो आपको बाद में आरामदायक ज़िंदगी मिल जाएगी, नहीं तो पहले आप आरामदायक ज़िंदगी चाह रहे हो तो आपको बाद में दुख झेलना पड़ेगा। तो ऐसी कंडीशन हम देख सकते हैं रियल लाइफ में भी जो लगती है, वो हम एक्सेल में कंडीशन किससे लगाते हैं, इफ़ से। अब बात करते हैं एंड की। एंड का मतलब क्या है, एंड मतलब मान लीजिए आपके सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट मतलब भाई कोई भी सब्जेक्ट हो सकते हैं। अब सब्जेक्ट आप कोई क्लास में पढ़ रहे हो, उस क्लास में आपको जैसे मान लीजिए फोर्टी नंबर मिले हैं, है ना, फोर्टी नंबर मिले मतलब एक सब्जेक्ट में, एक में फिफ्टी मिले, एक में सिक्सटी मिले और एक में सेवेंटी मिले। तो आप यहाँ ध्यान से देखिए, चार सब्जेक्ट आपके, चारों में आपको फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी ये नंबर आपको मिले। एक हम निश्चित पैमाना माप लेते हैं कि सभी सेल के जो रेंज है, मतलब सभी सेल की जो वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, थर्टी फाइव या थर्टी थ्री के ऊपर होना चाहिए। तो क्या आंसर आना चाहिए, ट्रू, नहीं तो फॉल्स आ जाएगा। तो इसका मतलब है एंड मतलब समझते हैं आप हिंदी में और होता है, इसका मतलब सभी एक साथ, और इसके विपरीत अगर और बोले मतलब इसका मतलब होता है अथवा। इसका मतलब है कि चार कंडीशन दिए, चार में से कोई एक भी अगर है तो भी सही है, ठीक है। तो ये दोनों जो है एक दूसरे के विपरीत है, हालांकि लगाने का तरीका दोनों का एक सा है। तो हम इक्वल लगाते हैं और क्या लगाएंगे, एंड। एंड हम जैसे लगाएं, अच्छा फंक्शन स्मॉल और कैपिटल में कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता, ज़्यादा अंतर के अंतर होता ही नहीं है, वो ऑटोमेटिक कैपिटल कर लेता है, तो इसमें आपको ज़्यादा लोड लेना ही नहीं है, ठीक है।
एंड जैसे लगाया तो लॉजिकल टेस्ट देना है, जैसे हमने इफ़ में दिए थे ना। चलिए यहाँ पे मैं इफ़ को समझाता हूँ फिर से। इफ़ में हमने क्या दिए थे, देखिए दिए थे, ये दिए थे कि नहीं, तो ये चीज़ें आपको एंड में भी देना है। ये जो लॉजिकल टेस्ट दिए हैं ये एंड में भी देना है। बस कंडीशन मतलब अंतर क्या हो जाता है कि जो आपने ट्रू और फॉल्स वैल्यू दी है यहाँ पर वो एंड में नहीं आएगी, ना ही और में आएगी, ये ध्यान रखना आपको। सिर्फ आपको क्या लगाना है, ये कंडीशन, कंडीशन आपको मल्टीपल लगाना है, ये ध्यान रखना। कैसे, एक दो तीन चार दस भी हो सकती है, पचास भी हो सकती है। तो आप ये कंडीशन बस लगाओगे कॉमा लगा लगा, उसी को बोला जा रहा है लॉजिकल टेस्ट। और इफ़ की जगह में एंड लगाओगे, बस इतना सा अंतर है। तो आपको लगाना क्या है, इक्वल। चलो मैं यहाँ बड़ा करके बताता हूँ। इक्वल लगाए, एंड लिखना ही है और ब्रैकेट स्टार्ट करना ही है। अब सेल एड्रेस देख लीजिए आप, ई कौन से वाले कॉलम में हम, ई कॉलम में है और टेन, देखिए यहाँ पे टेन में आ गए। तो ई टेन हमको लिखना है, ई टेन बड़ा है या बराबर किसके, थर्टी थ्री के। तो सही बात है, मतलब इसमें भी थर्टी थ्री के बराबर है या बड़ा है, तो क्या होना चाहिए, वो कंडीशन में शामिल हो जाए कि भाई अगर बड़ा है या बराबर है तो कंडीशन ट्रू, परंतु हमको एक में संतुष्ट नहीं होना, हमको इसमें भी लगाना, हमको इसमें भी और इसमें भी। कॉमा लगाइए, नेक्स्ट क्या है, एफ टेन। देखिए नेक्स्ट जो सेल है एफ टेन है, एफ टेन ये भी बड़ा है बराबर किसके, थर्टी थ्री के। फिर कॉमा लगा के एफ के बाद क्या जाएगा, जी टेन। तो जी टेन भी क्या है, बड़ा है बराबर किसके, थर्टी थ्री के। फिर उसके बाद एक और है कौन सा, देखिए एच टेन है, सेवेंटी किसमें लिखा, एच टेन। तो एच टेन भी क्या होना चाहिए, एच टेन भी बड़ा है बराबर किसके, थर्टी थ्री के। अब आपको ट्रू और फॉल्स वैल्यू दे नहीं दे रहा है यहाँ पे, देखिए सिर्फ लॉजिकल टेस्ट दे रहा है। नीचे आप चलोगे तो लॉजिकल टेस्ट बस दे रहा है। तो आपको ट्रू और फॉल्स वैल्यू लिखने की ज़रूरत है कि एंड में, बिल्कुल भी नहीं, ना ही और में। और में भी आपको ट्रू और फॉल्स वैल्यू जो है लिखने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ आपको इक्वल लगाना है, एंड लगाना है। और जितने लॉजिकल टेस्ट देना चाहे दे सकते हैं। कैसे, पहले सेल को हमने आ, मतलब जो है कंडीशन में रख दी कि थर्टी थ्री के बराबर या बड़ा होना चाहिए, फिर थर्टी थ्री के बराबर या बड़ा होना चाहिए, ये नेक्स्ट जो सेल है वो भी थर्टी थ्री के बराबर या बड़ा होना चाहिए, और लास्ट जो है वो भी उस प्रकार। तो सभी में हमने एक कंडीशन लगाया, अगर सभी में सही है, देखिए एंड मतलब ऑल कंडीशन, मतलब जो सभी सेल के रेंज है वो क्या हो जाना चाहिए यहाँ पे। चलिए फिर से लगाते हैं, यहाँ जो हो गया है मिस हो गया थोड़ा सा यहाँ क्लिक करने में, फिर से हम लगा देते फटाफट। ई टेन बड़ा है बराबर किसके, थर्टी थ्री के। फिर उसके बाद है एफ टेन बड़ा है बराबर किसके, थर्टी थ्री के। जी टेन, जी टेन भी जो है आपका बड़ा है बराबर किसके, थर्टी थ्री के। और एच टेन जो है बड़ा है या बराबर किसके, थर्टी थ्री के। सभी हमारी कंडीशन लग चुकी है और जब हम एंटर करेंगे तो आप ध्यान से देखिए ट्रू और फॉल्स खुद ब खुद आया है। मतलब यहाँ सिर्फ हमको लॉजिकल टेस्ट देना है, यदि सभी कंडीशन सही है, मतलब सभी में देखिए आप ध्यान से थर्टी थ्री के ऊपर है कि नहीं, तो थर्टी थ्री के ऊपर है तो इसका मतलब आंसर क्या आना चाहिए, ट्रू। किसी एक में थर्टी थ्री से नीचे कर दो, जैसे थर्टी टू कर देते तो फॉल्स हो गया। इसका मतलब ये जैसे आप एग्ज़ाम में आप जब रिज़ल्ट आपका आता है, किसी एक सब्जेक्ट में आपको एटी के टी या बैकलॉग आ जाता है तो आपका रिज़ल्ट फेल हो जाता है। तो ये जो एंड है आपका मार्कशीट में काम आने वाला है, ठीक है, ध्यान रखिए इस चीज़ को। इसी को हम जो है क्या कर लेते हैं, और में कन्वर्ट कर लेते हैं। मान लो यहाँ हम जो है क्या लगाते हैं, और, तो आपका देखिए कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, सारी चीज़ें मैंने वैसे के वैसे लिख दिया हूँ। देखिए ई इलेवन वाले में आ गए हम, देखिए टेन से ई इलेवन थर्टी थ्री से बड़ा होना चाहिए बराबर, फिर एफ इलेवन, जी इलेवन और एच इलेवन, तो ये सब में हमने कंडीशन लगाया और सिर्फ एंड की जगह क्या हो गया, और ट्रू और फॉल्स इसमें भी देगा, पर यहाँ देखिए आपको ट्रू दे रहा है जबकि थर्टी टू है। अब यहाँ हम थर्टी टू इसमें भी कर देते हैं, थर्टी टू इसमें भी कर देते हैं, तब भी ट्रू दे रहा है। इसका मतलब है कि इनमें से चार में से कोई एक कंडीशन अगर थर्टी थ्री से बड़ी है या बराबर है तो ट्रू आना चाहिए, यदि कोई भी नहीं है तो क्या जाना चाहिए, फॉल्स। तो आप समझ गए होंगे और और एंड में क्या अंतर है। एंड मतलब होता है जितनी कंडीशन हमने लगाया है सभी के लिए अगर सही है तो ही ट्रू आएगा। जैसे हमने यहाँ लिख देते हैं पैंतीस, तो अब देखिए सभी कंडीशन ट्रू है तो हमारा जो आंसर है ट्रू आ गया। और मैं किसी एक कंडीशन को अगर ट्रू कर देते हैं तो आंसर ट्रू आ जाएगा, नहीं तो फॉल्स। हम यहाँ कर देते हैं थर्टी सिक्स, देखिए ट्रू आ गया जबकि तीन में गलत है। दोनों में अंतर समझ में आया। अब एंड लगाते हैं, एंड हम लगाते हैं तो एंड के लिए क्या लगाएंगे, ये जो है नेगेटिव वैल्यू लौटाता है, मान लो एटीन है, ठीक है, और हमने लगाया नॉट, और नॉट में भी आपको कुछ नहीं लॉजिकल टेस्ट देना है। लॉजिकल टेस्ट में ये क्या है, E twelve, E twelve, E twelve बड़ा है बराबर किसके, एटीन के, और ब्रैकेट बंद कर दो। तो आप ध्यान से देखिए, जबकि एटीन क्या है, बड़ा है, मतलब बड़ा तो नहीं है, बराबर है किसके, एटीन के, मतलब जो सेल है ई टेन, ई ट्वेल्व वो अभी क्या है, एटीन के बराबर है, या बड़ा भी हो सकता है, मान लो यहाँ ट्वेंटी फाइव कर दें तो अभी बड़ा है और बराबर भी हो सकता था अभी, तो अब तब ये आंसर दे रहा है फॉल्स। इसका मतलब आंसर आना था, आना था ट्रू, पर अब आंसर आ रहा है फॉल्स। अब हम कर देते हैं फिफ्टीन, नहीं है, मतलब पहले ही बोल दिया गया है नहीं है ई ट्वेल्व बड़ा या बराबर किसके, एटीन के, तो सिंपल सी बात नहीं है, इसलिए तो ट्रू आ रहा। अब बोल रहा है नहीं है, नहीं है ये सेल बड़ा या बराबर किसके, एटीन के, पर ये बात गलत है, क्यों, क्योंकि ये तो है, जबकि नहीं बोल दिया तो इसलिए आ रहा फॉल्स। तो इसका मतलब सही को गलत और गलत को सही, क्योंकि पहले ही नहीं लगा दिया है नॉट, इसलिए जो कंडीशन पर रखा जाएगा उसका रिवर्स आंसर आएगा, उल्टा। तो समझ गए होंगे आप, नॉट, इफ, एंड और नॉट.
ठीक है, अब देखिए यहाँ एक दो और फंक्शन है जो कि आपको देखिए यहाँ पे आ, क्या काम आएंगे, लॉजिकल टेस्ट में काम आएंगे। लॉजिकल मतलब एक प्रकार से लॉजिकल फंक्शन में काम आएंगे। तो हम दसवां नंबर डाल देते हैं और ग्यारहवां नंबर डाल देते हैं। ठीक है, तो ये जो है आप देखिए यहाँ पे आ, क्या लिखना है, सम और सम इफ़। अब सम इफ़ मैं आपको बताऊंगा सीट बनाते समय, आपको सिर्फ ध्यान रखना है, आप इसकी प्रैक्टिस करिए। एक और है काउंट इफ़, इसका उपयोग भी मैं बताऊंगा आपको सीट बनाते समय। ठीक है, इसके अलावा एक और आता है एवरेज इफ़, मतलब जितने भी आपने नॉर्मल फंक्शन पढ़े हैं उसके साथ में हर एक के साथ में इफ़ लगेगा। तो इनका उपयोग आप प्रैक्टिस करके देख सकते हैं। देखिए कैसे सम का काम होता है जोड़ना, पर यदि इफ़ के साथ सम आ गया यानी कि कंडीशन के अकॉर्डिंग जोड़ना। काउंट का काम होता है गिनना, आपने देखे, परंतु यहाँ कंडीशन के अकॉर्डिंग गिनेगा। एवरेज का काम होता है औसत निकालना, पर ये कंडीशन के अकॉर्डिंग क्या करेगा, इसको एवरेज निकालेगा। चाहे तो आप मैक्स इफ़ भी कर सकते हैं, या फिर एक और एक और फंक्शन है जिसका नाम है मिन इफ़. ठीक है, ये भी आप कर सकते हैं। ठीक, तो ये सारी चीज़ तो हम सीट में देखेंगे, आप इनका उपयोग करके देख सकते हैं पांचों का। कैसे पांचों का उपयोग आपसे बनने लगा, अभी मैंने बताया, और इफ़ का उपयोग भी मैंने बता दिया। तो दोनों के कॉम्बिनेशन से देखिए पांच फंक्शन हमारे और निकल कर आ चुके हैं। अब हम यहाँ पे इनका नाम दे देते हैं क्या, लॉजिकल। ठीक है, लॉजिकल फंक्शन हो गए। नेक्स्ट आप देखिए यहाँ से सेक्शन अलग कर देता हूँ मैं। सेक्शन अलग इसलिए क्योंकि आपको सेपरेट समझ में आते रहेगा कि हमने कौन कौन से फंक्शन को पढ़ लिया। चलिए एक सेल छोड़ते हैं। अब हमारे नेक्स्ट जो फंक्शन आते हैं वो आते हैं टेक्स्ट। टेक्स्ट फंक्शन हमको पढ़ना है और टेक्स्ट में हम देखिए यहाँ पे पंद्रह सोलह, मतलब हम जो है आगे सीरीज़ खींच देते हैं और ये आगे चले जाएंगे आपके कहाँ तक, जहाँ तक आपको ले जाना। ठीक है, आठ दस फंक्शन रहते हैं टेक्स्ट के। चलिए पहला जो फंक्शन है इसका कोड, फिर है केयर, एक होता है अपर, एक होता है लोअर, एक होता है लेफ्ट, एक होता है राइट और एक होता है कॉन्केटिनेट, कॉन केटिनेट और एक होता है एलियन। एलियन का मतलब होता है लेंथ निकालना। चलिए एक एक करके सबको देखते हैं। और इनको हम जो है ये हमारे लगभग आठ फंक्शन है कौन से, टेक्स्ट टाइप के। ठीक है, तो हम सबसे पहले देखेंगे कोड। अब कोड क्या करेगा, आपने ध्यान से, आप ध्यान से देखिए, जब हम कोई टैग मतलब मान लीजिए अल्फ़ाबेट है, ए लिखते हैं या फिर कैपिटल ए, तो इसका एक आस्की कोड होता है। आस्की कोड का मतलब होता है एक स्टैंडर्ड कोड होता है। आस्की कोड के बारे में बता चुका हूँ कंप्लीट वीडियो आप देख लेना, ठीक है, चैनल पे आपको मिल जाएगा। आस्की कोड क्या होता है, तो इसका एक कोड होता है जिसे हम आस्की कोड बोलते हैं, और इसका एक आस्की कोड होता है तो वो कोड को निकालने के लिए इस कोड फंक्शन की यूज़ करते हैं। मतलब जैसे अगर कहीं कैरेक्टर लिखा है इस प्रकार के अल्फ़ाबेट, तो इस अल्फ़ाबेट का क्या आस्की कोड होगा उसको निकालने के लिए कोड फंक्शन होता है। ठीक है, के आर, के आर का क्या होता है, अगर यहाँ कोई कोड लिखा है, मान लो कुछ भी हमने नंबर लिख दिया, उसका अल्फ़ाबेट निकालना, जैसे ये लिखा है तो हमको के आर निकालना पड़ता है। कोई चीज़ें अपर लोअर केस में लिखी तो उसको अपर केस में बदलेगा, जो अपर है लोअर केस में बदलेगा जो लोअर है। लेफ्ट यानी कि लेफ्ट से कुछ संख्या निकाल कर देगा कोई शब्द की, राइट में से कुछ शब्द निकाल कर देगा, मतलब कुछ कैरेक्टर की संख्या। कॉन्कैटिनेट दोनों को जोड़ने का काम करेगा, यानी कि दो से अधिक सेल जितने भी है उन सेल के कैरेक्टर्स या फिर जो वर्ड है उनको जोड़ेगा। लेन ये लेंथ निकालने का काम करेगा। चलिए यहाँ हम लिख देते हैं ए और ए का हम निकालते हैं कोड, तो इक्वल लगाना है और सी ओ डी ई कोड लिखना है। कोड लिखने के बाद आपको ब्रैकेट स्टार्ट करना है। ब्रैकेट स्टार्ट करके आपको देखिए अंदर लिखा टेक्स्ट, चाहे तो आप डायरेक्ट ए लिख सकते हैं यहाँ पे, परंतु हम ए ना लिख कर क्या देंगे सेल का एड्रेस। तो सेल का एड्रेस आप ध्यान से देखिए ई वाले कॉलम में है और 19 में है, तो हम दे देंगे ई नाइनटीन और ब्रैकेट बंद करना है। ये जो अंदर दे रहे हैं वो आर्गूमेंट कहलाते हैं। कुछ फंक्शन जो होते हैं बिना आर्गूमेंट के जाते हैं, पर ज़्यादातर फंक्शन को आपको आर्गूमेंट देना ही होता है। जो आर्गूमेंट होते हैं वो सेल एड्रेस के रूप में दिए जाते हैं, जैसे कि हमने ई नाइनटीन दिया है। ठीक है, एंटर करें। ध्यान से देखिए कैपिटल ए का जो आस्की कोड है वो 65 है। मान लो यहाँ मैं कोई और कैरेक्टर लिखता हूँ एच, तो देखिए एच का जो है 72। तो इसका मतलब आप समझे कैपिटल ए का जो है वो कंप्लीट 65 से शुरू होता है। हालांकि और अन्य भी होते हैं जो कि आस्की कोड के रूप में देखने को मिलते हैं, परंतु कैपिटल ए से 65 26 कैरेक्टर तक ये चलेंगे। पर यदि ए हम टाइप करते हैं स्मॉल, तो ए जो स्मॉल है वो कहाँ से चालू होते हैं, 97 से, 97 से आगे तक चलेंगे। ठीक है, बीच में कोई सिंबल वगैरह कुछ लिखते हैं, देखिए ये आपने लिखे क्या, आपने लिखे ग्रेटर देन तो आपका 62 आ गया। यदि आप लिखते हैं लेस देन तो आपका 60 आ गया। ठीक है, यदि आप क्वेश्चन मार्क लगाते 63 आ गया। यदि आप स्लैश लगाते हो, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे, मतलब कुछ और, चलिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ एट द रेट, मतलब एंड का निशान, तो एंड का निशान में 38। तो इसका मतलब कोई भी अल्फ़ाबेट लिखिए आप, उसका कोड निकालने का काम करेगा ये कोड वाला फंक्शन। तो आप देखिए कोड में करना क्या, कुछ नहीं करना, सेल एड्रेस लिख दीजिए कोड लगाकर। ठीक है, अब ऐसे ही अगर मान लो मैं यहाँ लिखता हूँ 85, 85 मैंने लिखा, इसका कैरेक्टर निकालना है तो किस फंक्शन से निकालेंगे, केयर फंक्शन से। यहाँ हम लगाते हैं इक्वल और यहाँ लगाते हैं केयर और ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं और आपको सेल एड्रेस लिखना है ये वाला, चाहे तो आप नंबर भी लिख सकते हैं पर आपको लिखना है सेल एड्रेस। तो ई ट्वेंटी, इसका सेल का एड्रेस क्या है, ई ट्वेंटी, आर्गूमेंट के रूप में हमने दे दी, एंटर कर दी। तो 85 का मतलब होता है कैपिटल यू, समझ गए। यदि मान लो हम चेंज करते हैं 86 कर देते हैं या फिर 90 कर देते हैं, तो देखिए आपको 90 तक जेड मिलते हैं। 92 में आपको क्या देखने को मिलता है, स्लैश, 91 में आपको ये देखिए बड़ा स्क्वायर ब्रैकेट देख, 93 में आपको लेफ्ट स्क्वायर ब्रैकेट, 94 में ये देखिए कैरेट का निशान, 95 में आपको जो अंडर स्कोर है, ठीक है। 96 में आपको देखिए जो हलंत है वो देखने को मिलता है। तो ये सारी चीज़ें आप देखिए 65 कर देंगे तो ये देखने को मिल जाएगा। तो किसी भी कैरेक्टर को कोड में बदलने के लिए कोड वाला फंक्शन, और किसी भी नंबर को कोड में बदलने केयर मतलब किसी भी नंबर को, को जो है कैरेक्टर में बदलने के लिए क्या करते हैं हम, कि केयर वाला जो फंक्शन है वो लगाते हैं। अब बात करते हैं अपर की। अपर मतलब होता है हम नॉर्मली लिख देते हैं क्या, कंप्यूटर, ये लिख दिए। अब कंप्यूटर लिखे हैं तो ये कैसा लिखा, लोअर केस में, यानी कि स्मॉल लेटर में। हम चाहते हैं इसको कैपिटल लेटर में बदलें, तो कुछ नहीं करना, आपको इक्वल लगाना है और लिखना अपर। अपर लगा के आप ब्रैकेट स्टार्ट करना है और देखिए नीचे टेक्स्ट लिखा लिखा है, तो टेक्स्ट में आप इस सेल का एड्रेस देंगे, तो कौन सा है, ई ट्वेंटी वन। कभी भी आपको अंदर आर्गूमेंट में सेल का एड्रेस ही देना है, ध्यान रखना आपको। आप ध्यान से देखिए स्मॉल को कैपिटल में कर दिया, पर यदि यहाँ लिखा है कैपिटल, मान लो यहाँ लिखा है कैपिटल लिखा है, और इस कैपिटल को मैं बदलना चाहता हूँ किसमें, स्मॉल में, तो मैं यहाँ लगा दूंगा क्या, लोअर, लोअर केस, लोअर मतलब लोअर केस, और सेल का एड्रेस कौन सा है, ई ट्वेंटी टू। नेक्स्ट जो सेल एड्रेस है ई ट्वेंटी टू। ध्यान से देखिए, कैपिटल को स्मॉल को कैपिटल में बदलेगा अपर, और कैपिटल को स्मॉल में बदलेगा लोअर। अब निकालना है लेफ्ट, तो लेफ्ट के लिए आपको क्या लिखना पड़ेगा, चलिए यहाँ मैं लिख देता हूँ क्या, ये लिख दिया मैंने कंप्यूटर। अभी कंप्यूटर को मैं चाहता हूँ क्या, इसमें से लेफ्ट मतलब ये वाला भाग हो गया, राइट मतलब ये वाला भाग हो गया। लेफ्ट से कुछ कैरेक्टर को निकाल कर यहाँ लाना चाहता हूँ और नीचे राइट से कुछ कैरेक्टर को निकाल कर यहाँ लाना चाहता हूँ। तो इसमें लेफ्ट के कितने कैरेक्टर लाना है वो हम देखते हैं। तो एल ई एफ टी आपको लिखना है और ब्रैकेट स्टार्ट करना है। अब नीचे आपको दो आर्गूमेंट देना है, टेक्स्ट और number character, number of character. तो टेक्स्ट तो आप इस सेल का एड्रेस दे देंगे, कौन सा आप दे देंगे डी ट्वेंटी थ्री दे दिए, ये सेल एड्रेस सेलेक्ट हो गया। कॉमा लगा के देना है, किस कै, किस कैरेक्टर से देना है या फिर मतलब किस टेक्स्ट से देना है वो तो हमने दे दिए, पर कितने देना है वो हमको देना पड़ता है। तो इसमें से हमको एक दो तीन, मान लो हमने तीन दे दिए, तो तीन कैरेक्टर हमको चाहिए और ब्रैकेट बंद। देखिए लेफ्ट से तीन कैरेक्टर मतलब सी ओ एम आ गए। अब इसी प्रकार यदि हम यहाँ पे कंप्यूटर लिखे हैं और इसमें चाहते हैं हम राइट से कुछ कैरेक्टर को लाएं, तो आर आई जी एस टी हमने राइट लिखे, डी ट्वेंटी फोर हो गया क्या सेल का एड्रेस, कॉमा लगाए, नंबर ऑफ कैरेक्टर क्या हो गया, नंबर ऑफ कैरेक्टर हम दे देते पाँच। तो देखिए यहाँ पे लेफ्ट से हमने सी ओ एम निकाल के लाया तीन कैरेक्टर, राइट से हमने यहाँ पाँच कैरेक्टर निकाल के लाया प्यूटर। अब मान लो दोनों को जोड़ना है, कम और प्यूटर को जोड़ना है, तो दोनों को जोड़ने के लिए लगाते हैं कॉनकैटिनेट। क्या लगाते हैं, कॉनकैटिनेट। और कॉनकैटिनेट लगाने के बाद ब्रैकेट स्टार्ट करना है। पहले सेल का एड्रेस मतलब कौन सा है, ई ट्वेंटी थ्री और ई ट्वेंटी फोर, तो ई ट्वेंटी थ्री कॉमा लगा के दूसरा सेल का एड्रेस लिखना ई ट्वेंटी फोर। कैसे लिखे, को इक्वल लगा कॉनकैटिनेट, तो ये तो समझ गए। ब्रैकेट के अंदर पहले सेल का एड्रेस, दूसरे सेल का एड्रेस और ब्रैकेट बंद।
ये देखिए कंप्यूटर जुड़कर आ गया। अब इस कंप्यूटर की लेंथ देखना है, लेंथ का मतलब होता है कितने उसमें क्या है, कैरेक्टर्स है। तो एल ई एन से हम क्या देख सकते हैं, लेंथ। ऊपर वाला सेल का एड्रेस क्या है, ई ट्वेंटी फाइव। ये देखिए जहाँ कंप्यूटर लिखा तो देखिए आठ कैरेक्टर है। अब आप सोच रहे होंगे कॉन्कैटिनेट का मतलब तो हो गया जोड़ना, पर मान लो हम लिख देते हैं आ, रमेश कुमार, अच्छा रमेश अलग लिख देते हैं, कुमार अलग लिख देते हैं और शर्मा अलग लिख देते हैं। अब आप देखिए रमेश अलग है, कुमार अलग है, शर्मा अलग है, तीनों को एक साथ अगर जोड़ना है तो कौन सा फंक्शन यूज़ होगा, कॉन्कैटिनेट। चलिए जोड़ कर देखते हैं। इक्वल कॉन्कैटिनेट ये लगाए, पहले सेल का एड्रेस कौन सा है, जी देखिए, ये देखिए G twenty five, H twenty five और I twenty five. G twenty five, H twenty five comma I twenty five लगा दिए तीनों, ब्रैकेट बंद। अब हो तो गया यहाँ कंप्लीट, परंतु आपको एक दिक्कत आ गई है। कैसे? रमेश कुमार शर्मा ऐसे आन नहीं आना था, वो तो थोड़ा स्पेस देकर आता है। इसका मतलब है कि रमेश के बाद थोड़ा सा स्पेस आना चाहिए, कुमार के बाद थोड़ा सा स्पेस आना चाहिए। तो उसके लिए आपको फिर से वहीं जाना है। और आप देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, जो 25 लिखा है, 25 जो लिखा है उसके बाद आपको कॉमा लगा के देना है, डबल कोट लिखना है और स्पेस देना है, फिर डबल कोट और कॉमा लगाना है। अब देखिए डबल कोट लिखे आपने, डबल कोट लगा, बीच में स्पेस दे दिए। ऐसे ही आपको इसके साइड में एच ट्वेंटी फाइव के कॉमा के साइड में आपको क्या लगाना है, डबल कोट, ठीक है, या तो स्पेस देकर डबल कोट, फिर स्पेस और फिर कॉमा, ठीक। अब देखिए जी ट्वेंटी फाइव के बाद थोड़ा सा स्पेस आएगा, मतलब एक स्पेस, एच ट्वेंटी फाइव के बाद थोड़ा सा स्पेस, इसका मतलब रमेश के बाद भी स्पेस आएगा, कुमार के बाद भी स्पेस आएगा और शर्मा के बाद हमको स्पेस की ज़रूरत नहीं है, हम कर देंगे एंटर। अब ध्यान से देखिए रमेश के बाद स्पेस आ गया, कुमार के बाद, तो आपको ये तरीका भी यहाँ ध्यान में रखना होगा, मतलब जब कभी जोड़ना है कोई दिक्कत आए तो ऐसे आप जोड़ सकते हैं। चलिए हमारे टेक्स्ट फंक्शन यहाँ कंप्लीट हो गए। आई होप आपको टेक्स्ट फंक्शन समझ में आए होंगे। टोटल आठ हमने पढ़े। चलिए नेक्स्ट जो फंक्शन है हमारे पास में वो हम देखते हैं यहाँ पे कौन से है, डेट फंक्शन। डेट फंक्शन हम देखते हैं और डेट फंक्शन में हम देखते हैं यहाँ पे हम नेक्स्ट जो है ट्वेंटी थ्री, नेक्स्ट जो है ट्वेंटी फोर, तो लगभग ये हमको छः देखने को मिलेंगे डेट फंक्शन। तो हम यहाँ पे ये छः नंबर यहाँ ले आते हैं। कौन कौन से देखने को मिलेंगे? सबसे पहला तो नाउ फंक्शन होता है जो कि करंट डेट और टाइम को दिखाता है, ठीक है। टुडे फंक्शन होता है जो आज की डेट को दिखाता है। डे फंक्शन होता है जो टोटल डेज में, मतलब टोटल जो कंप्लीट डेट है उसमें से डे निकाल कर बताएगा, ठीक है। मंथ होता है जो कंप्लीट डेट में से मंथ निकाल कर बताएगा। ईयर होता है जो कंप्लीट डेट में से ईयर निकाल कर बताएगा। और डे, मंथ और ईयर को जोड़कर कंप्लीट डेट बनाने का काम करेगा डेट फंक्शन, ठीक है। ये टोटल आपके छः फंक्शन देखने को मिले। मान लो हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, नाव लगाते हैं, ये इसमें लगाते हैं इक्वल करके और नाव लगाते हैं। अब देखिए ब्रैकेट हम लगा रहे हैं तो देखिए नीचे आर्गूमेंट में हमको कुछ नहीं मांग रहा है। नाव मतलब भाई आज की डेट दिखा देगा, कोई आर्गूमेंट थोड़ी बता रहा है। और आज की डेट कहाँ से दिखाएगा, आपको पता नोटिफिकेशन में आपका डेट एंड टाइम चल रहा है, तो ये भी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। इसमें जो चल रहा है वही यहाँ पे दिखाएगा। मान लो आपके कंप्यूटर या लैपटॉप की सीमोस बैटरी ख़राब हो चुकी है। सीमोस बैटरी मतलब समझते हैं एक सेल होता है, इंटरनल जो बैटरी होती है जो डेट एंड टाइम को मेंटेन करती है, ठीक है, सारी सेटिंग को। सेटिंग गड़बड़ाएगी तो सिंपल सी बात है, क्या होगा, हर बार वो सेटिंग को पूछेगा। तो सीमोस बैटरी अगर सही है और डेट एंड टाइम सही है तो डेट एंड टाइम करंट की देगा, और अगर नहीं डेट एंड टाइम सही नहीं है तो वो डेट एंड टाइम गलत वाली देगा, ठीक है। चलिए इसको सिर्फ आपको इस प्रकार लिखकर एंटर करना है। तो आप देखिए आज तारीख दिखा रहा है वो ट्वेंटी नाइन सितंबर two thousand twenty two और आठ बज के तेईस मिनट हो रहा है। ये चीज़ भी आपको देखने को मिल रही है। ये तो कंप्लीट डेट और कंप्लीट टाइम आ गया। हम चाहते हैं कि डेट बस आए तो टुडे फंक्शन लिखते हैं। तो टुडे में भी आपको कुछ नहीं करना है बिना आर्गूमेंट के, यानी कि नाउ और टुडे फंक्शन बिना आर्गूमेंट के ही काम करते हैं। एंटर जब हम करेंगे तो इसमें सिर्फ आपको क्या देखने को मिल रहा है, इसमें देखने को मिल रहा है सिर्फ डेट, जबकि नाउ में आपको अभी, नाउ मतलब अभी, अभी क्या हुआ है, तारीख जो है उसके साथ में टाइम भी दिख रहा है। पर टुडे में आपको क्या दिख रहा है, टुडे में आपको एक ही चीज़ दिख रही है, सिर्फ करंट डेट। अब डे, डे की बात होती है कि जो डेट लिखी है इसमें से हम चाहते हैं कि डे कौन सा है, तो आपको डे फंक्शन लगाना है, ब्रैकेट स्टार्ट करना है, इस सेल का एड्रेस देना जहाँ पे आपको कंप्लीट डेट देखने को मिल रही है। तो सेल का एड्रेस आप ध्यान से देखिए, हम कौन से कॉलम में है, ई, और कौन से रो में है, ट्वेंटी नाइन, तो आपको लिखना है E twenty nine. E twenty nine आपने लिखे, ब्रैकेट बंद, एंटर। तो आपका डे कौन सा आ गया, ट्वेंटी नाइन, मतलब इस कंप्लीट डेट में से डे कौन निकाल कर दे रहा है, डे। इसी प्रकार अगर मंथ निकालना तो कौन निकालेगा, month function, equal month, bracket start करें और कौन सा है, ई ट्वेंटी नाइन हमारा है, सेल एड्रेस, एंटर। देखिए नाइन मतलब सितंबर आ गया हमारा। इसी प्रकार ईयर निकालना है, bracket start, E twenty nine, bracket बंद, एंटर। तो देखिए हमारी तीनों जो थी वो डिकोड हो चुकी है, डे अलग आ गया, मंथ अलग आ गया, ईयर अलग आ गया, आ गया अलग अलग। अब हम चाहते हैं कि ये जो डिकोड हुई है एक दो तीनों चीज़ें, अब ईयर कहाँ लिखा है ये, मंथ कहाँ लिखा है ये और डे कहाँ लिखा है ये, तो तीनों को हम जोड़कर एक डेट बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए होता है डेट फंक्शन। चलिए डेट लगाइए, ब्रैकेट स्टार्ट। पहले बोल रहा है ईयर को सेलेक्ट करें, तो ईयर कहाँ पे है, ई थर्टी टू में है, तो आप ई थर्टी टू लिख दीजिए, कॉमा। मंथ बोल रहा है तो ई थर्टी वन लिख दीजिए। फिर आपको डे बोल रहा है तो ई ट्वेंटी, ई थर्टी लिख दीजिए, ई थर्टी। देखो तीनों चीज़ सेलेक्ट हो गई, ब्रैकेट बंद, एंटर। तो आप देखिए जो डेट हमारी थी वो डिकोड भी हो गई, यानी कि अलग अलग हो गई, और फिर से उसको जोड़ भी लिए। तो ये हमारे हो गए डेट फंक्शन, ठीक है। इसी के साथ में हम देख लेते हैं यहाँ पे टाइम फंक्शन भी, कौन से, यहाँ पे हम जो है टाइम फंक्शन देख लेते हैं।
तो टाइम के साथ में हम देखें तो टाइम हमारे होते हैं ट्वेंटी, ये इसी प्रकार से ये भी हमारे जो है कितने होते हैं, छः होते हैं, ठीक है, लगभग मतलब छः या पाँच जितने भी होते हैं हम यहाँ देख लेते हैं, ये पाँच होते हैं, ठीक है। चलिए एक तो नाव होता ही है, है ना, नाव मतलब करेंट डे जो टाइम है उसको दिखाएगा डेट के साथ में। यदि हम चाहते हैं कि उसमें से मतलब जो है आवर निकाल के बताए, उसमें से मिनट निकाल कर बताए, उसमें से सेकंड निकाल कर बताए और जो कंप्लीट डिकोड किए उसको जोड़ कर बताए। तो पहले तो आप जो है नाव लिख लीजिए, नाव अभी बताया मैंने, इक्वल लगा के आपको नाव और ब्रैकेट बंद एंटर। तो करंट टाइम आपको दिख रहा है, चाहे तो आप इस डेटा टाइप वाले सेक्शन में जाकर यहाँ से टाइम बस सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए टाइम आ गया, यहाँ पे आप डेट बस सेलेक्ट कर सकते चाहे तो, पर हमको ज़रूरत नहीं है। चलिए यहाँ पे हमारा जो है नाव के अंतर्गत टाइम आ गया, अभी क्या हो रहा है। और अगर हम इसमें से आवर निकालना चाहते तो हम लगाएंगे आवर और ब्रैकेट स्टार्ट करके इस सेल का एड्रेस देंगे, कौन सा है, E thirty five, E thirty five, और आपको ब्रैकेट को बंद करना है, एंटर करना। तो इसमें से अभी आवर यानी कि घंटा जो है आठ है, ठीक है। उसके बाद हम निकालना चाहते हैं मिनट, तो आपको देना है मिनट, मिनट फंक्शन और ब्रैकेट में आपको सीरियल नंबर देना कौन सा, ई थर्टी फाइव। तो ई थर्टी फाइव हमने लिखे, ब्रैकेट बंद करें, एंटर। ट्वेंटी सेवन इसमें मिनट होगा। अब सेकंड देखना है, तो सेकंड के लिए आपको सेकंड लगाना है, ई थर्टी फाइव लगाना है, ब्रैकेट बंद, ये देखिए थर्टी फोर। यदि आपको यहाँ पे टाइम निकालना कंप्लीट तो आपको टाइम फंक्शन लगाना पड़ेगा और ब्रैकेट में आपको आवर मिनट सेकंड दिया, तो आवर कहाँ लिखा है, ये वाला, मिनट कहाँ लिखा है, ये, तो ऊपर से लगाना है। ई कौन सा है, ई आपका थर्टी सिक्स है, ठीक है, E thirty six comma E thirty seven comma E comma जो अगला है ई थर्टी एट, तीनों सेल सेलेक्ट हो गए, एंटर। तो आप देखिए करंट जो टाइम है वो फिर से निकल कर आपका आ चुका है। पहले हमने टाइम निकाले, टाइम के बाद हमने डिकोड किए, डिकोड के बाद हमने उसको फिर से कंबाइन कर दी। तो यहाँ पे आपके डेट और टाइम फंक्शन कंप्लीट हो गए। आई होप आपको समझ में आए होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो फंक्शन है हमारे पास में वो है आपके मैथ्स और trigonometry function, maths and trigonometry function, ठीक है। इस प्रकार से हम लिख लेते हैं और यहाँ सीरियल नंबर में डाल देता हूँ, ठीक, इसको मैं रैप टेक्स्ट कर देता हूँ और यहाँ सीरियल नंबर डाल देता हूँ। सीरियल नंबर कौन सा आएगा, थर्टी फोर, ठीक है, थर्टी फाइव। इस प्रकार से आपके लगभग जो है आठ दस फंक्शन ये रहने को है, ठीक है। इस प्रकार से हमने इतने खींच लिए। तो पहला इसमें है A V S function, next है इवन मतलब सम संख्या, नेक्स्ट है ऑड, नेक्स्ट है मोड, फिर एक एम ओ डी ई वाला मोड है, एक पावर है, ठीक है, एक प्रोडक्ट है, ठीक।
उसके बाद आपका राउंड देखने को मिलेगा, उसके बाद आपका एस क्यू आर टी देखने को मिलेगा, उसके बाद आपका रैंक देखने को मिलेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट फंक्शन है ये, आपको देखने को मिलते हैं। रैंक फंक्शन आपका ज़्यादातर उपयोग में आता है, तो आपको ध्यान से इसको समझना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ए बी एस फंक्शन देखते हैं। तो ये क्या रिटर्न करता है, ये एब्स्ट्रैक्ट वैल्यू को रिटर्न करता है। एब्स्ट्रैक्ट वैल्यू मतलब अगर माइनस में हमने लिखे, मान लो यहाँ माइनस में हमने ट्वेंटी फाइव लिख दिए, तो हम यहाँ अगर लगाते हैं इक्वल करके ए बी एस, और ए बी एस लगा के इस सेल का एड्रेस देते हैं। सेल का एड्रेस क्या है, डी फोर्टी वन, तो डी फोर्टी वन देते हैं। तो देखिए यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आएगा, यानी कि एब्स्ट्रैक्ट वैल्यू निकाल कर देगा, यानी कि ट्वेंटी फाइव माइनस में लिखा तो उसको प्लस में देगा। पर यदि मान लो आप प्लस में लिखते हैं तो प्लस का प्लस ही आ जाएगा, तो सिर्फ माइनस की वैल्यू को प्लस में ला कर देगा एब्स्ट्रैक्ट करके, ठीक है। अब यहाँ पे जो ई वन है, ई वन क्या करेगा, मान लो हम यहाँ पे लिख देते हैं इलेवन, तो ये नियरेस्ट जो सम संख्या है वो निकाल कर देगा। नियरेस्ट सम संख्या मतलब होता है किनारे वाली जो सम संख्या उसको निकाल कर देगा। इस सेल का एड्रेस हमने दिए डी फोर्टी टू एंटर, तो देखिए नियरेस्ट मतलब इलेवन के बाद ट्वेल्व आता है तो वो किनारे वाली जो सम संख्या उसको निकाल कर दे दिया। ऐसे ही मान लो यदि हम ट्वेल्व देते हैं और यहाँ पे हम देते हैं ऑड, तो नियरेस्ट विषम संख्या को निकाल कर देगा इस cell address D forty one forty three से। तो देखिए थर्टी थर्टीन आ गया, मतलब इलेवन के किनारे में आपका ट्वेल्व आ गया। और अगर आपने यहाँ लिखे फिफ्टीन तो फिफ्टीन का फिफ्टीन ही है, और अगर आप लिख देते सिक्सटीन तो सिक्सटीन का सेवनटीन आ जाएगा। यहाँ लिख देते फिफ्टीन तो फिफ्टीन का सिक्सटीन, यहाँ पे मतलब नियरेस्ट इवन संख्या और नियरेस्ट विषम संख्या निकाल कर देगा। मोड का मतलब क्या होता है, मोड मतलब होता है रिमाइंडर निकाल कर देगा। अब रिमाइंडर से मतलब मान लो आपने ट्वेंटी फाइव लिखे और ट्वेंटी फाइव में भाग देना चाहते चार का, तो चार का भाग देकर देखिए जाएगा क्या, चला तो जाएगा पर शेषफल आ जाएगा। देख जैसे चार का भाग ट्वेंटी फोर तक जाएगा और वन जो है शेषफल आएगा। पर यदि आपका फाइव से भाग देना है इसमें तो फाइव से भाग पूरा पूरा जाएगा, रिमाइंडर जीरो आएगा। तो जो भी रिमाइंडर आएगा वो निकालने का काम करता है मोड। रिमाइंडर मतलब समझते हैं शेषफल। Equal M O D bracket, पहले सेल का एड्रेस यानी कि जिस जिसमें डिवाइड करना है D forty four, D forty four comma लगाए, डिवाइज़र यानी कि सेकंड सेल का एड्रेस कौन सा है ई फोर्टी फोर, तो हमने लिख दी ई फोर्टी फोर ब्रैकेट बंद। अब देखिए जो रिमाइंडर है वो कितना आ रहा है आपका जीरो, पर यदि मान लो मैं यहाँ सेवन दे देता हूँ तो सेवन में क्या आ रहा है सात या इक्कीस, इक्कीस आ रहा है और बचा चार, तो चार रिमाइंडर आ जा रहा है। भागफल निकाल कर नहीं दे रहा है, ठीक है, जो आंसर आना चाहिए भाग का वो नहीं दे रहा है, सिर्फ उसका शेषफल निकाल कर दे रहा है। कौन, मोड। अब एक और होता है जिसका नाम होता है एम ओ डी ई, जिसे बोलते हैं मोड। अब मान लो यहाँ ट्वेंटी फाइव लिखे, फिर twenty four, twenty five, twenty six और ट्वेंटी सेवन। रिपीट कौन सी चीज़ हुई यहाँ पे, ट्वेंटी फाइव देखिए दो बार आया है, हो सकता है और कोई चीज़ भी आ जाए। तो जो सबसे ज़्यादा रिपीट हुई है उन चीज़ों को निकाल कर दिखाने का काम करेगा मोड, एम ओ डी ई। तो सेल एड्रेस लिख दो आप, सेल एड्रेस वही उसी के जैसे डी फोर्टी फोर, डी फोर्टी फोर से, से मतलब कॉलन लगाना है, अच्छा डी फोर्टी फोर नहीं डी फोर्टी फाइव है, कॉलन लगाना है और लास्ट सेल मतलब एच फोर्टी फाइव। अब देखिए यहाँ ट्वेंटी फाइव आपका सबसे ज़्यादा बार आया है, हो सकता है कुछ और आ जाए, जैसे मान लो मैं ट्वेंटी फोर कर देता हूँ तो देखिए ट्वेंटी फोर जो सबसे ज़्यादा रिपीट हुआ है कंप्लीट सेल रेंज में से उसको निकाल कर दिखाने का काम करेगा मोड, एम ओ डी ई, और जिसके साथ ई नहीं लगा है वो डिवाइज़र मतलब डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल कर बताएगा, ठीक है। अब बात करते हैं पावर की। पावर मतलब होता है जितने भी सेल हमने सेलेक्ट करें, जैसे मान लो यहाँ हमने फाइव, ठीक है, और एक और चलिए यहाँ पे हम कर देते हैं टेन और यहाँ कर देते हैं फाइव। अब इन सब में से जो है पावर मतलब होता है गुणा करके दिखाएगा, पावर मतलब होता है, अच्छा नहीं, प्रोडक्ट निकालेगा। ये पावर हम बात हम पहले देख लेते हैं ट्वेंटी फाइव और यहाँ देख लेते हैं टू। चलिए यहाँ निकालते हैं क्या, पावर। पावर मतलब बोलते हैं ना आप टू की पावर टेन या फिर ट्वेंटी फाइव की पावर टू। ट्वेंटी फाइव की पावर टू का मतलब होता क्या है, ट्वेंटी फाइव का दो बार गुणा, यानी कि twenty five into twenty five six twenty five हो जाएगा। तो वही काम यहाँ करेगा पावर। तो पहला नंबर देना है कौन सा, देखिए डी फोर्टी सिक्स, और दूसरा नंबर देना कौन सा, ई फोर्टी सिक्स, जिससे जिसको पावर बनाना है, तो ई फोर्टी सिक्स ब्रैकेट बंद। अब आप देखिए छः सौ पच्चीस आ गया, क्यों, क्योंकि ट्वेंटी फाइव का दो बार गुणा हुआ। अब मान लो हम यहाँ दे देते फाइव, तो फाइव का दो बार दो बार गुणा कौन करेगा, ये वाला, यानी कि ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। यदि मान लो हम यहाँ टेन दे देते हैं, टेन का दो बार गुणा यानी कि टेन इंटू टेन यानी कि हंड्रेड, तो ये टेन की पावर टू हो गया। तो ये किससे आया है, पावर से, पहले सेल का एड्रेस कॉमा दूसरे सेल का एड्रेस, ठीक है। अब ये प्रोडक्ट है twenty five into five into five, इस प्रकार से अगर करना है तो हमको प्रोडक्ट जो फंक्शन है वो लगाना पड़ता है, ठीक है। अगर फंक्शन की स्पेलिंग गलत है तो आपका Formula काम, फंक्शन काम नहीं करेगा। तो पहले सेल का एड्रेस, ठीक है, कॉमा लगा दूसरे सेल का एड्रेस, ये देखिए कॉमा दूसरे सेल का एड्रेस कॉमा तीसरे सेल का एड्रेस, और है तो कॉमा लगा कर आप लिख दीजिए। अब देखिए ट्वेंटी फाइव का फाइव में गुणा करें तो वन ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव में गुणा करें तो सिक्स ट्वेंटी फाइव। यदि मान लो मैं यहाँ लिख देता हूँ टेन, टेन का फाइव में गुणा करें तो फिफ्टी, फिफ्टी का फाइव में गुणा करें तो टू फिफ्टी। इस प्रकार से आप ध्यान में रख सकते हैं। अब बात करिए राउंड की, तो राउंड कैसे, मान लो आप लिख देते हो यहाँ पे, इस प्रकार से भी आंसर आता है ना आपका, ये देखिए इस प्रकार से आंसर आता है। तो इसको आप सुधारने के लिए कहाँ जाते हो, ये नंबर में। तो आप चाहते हो कि पूरे सेल रेंज में आप इस प्रकार से एक फंक्शन लगा दें जिससे कि राउंड अप हो जाए, मतलब इधर माइनस होकर डेसिमल पॉइंट तक आपकी संख्या बच जाए। तो इसी के लिए लगाते हैं यहाँ पे राउंड फंक्शन। चलिए यहाँ राउंड लगाते हैं। यहाँ हमने राउंड लगाए और ब्रैकेट स्टार्ट करें और कौन सा सेल एड्रेस देना है जिसमें हमने संख्या लिखे हैं, D forty eight, D forty eight, bracket बंद कर दो।
यहाँ जो है क्या बोल रहा है, नंबर ऑफ डिजिट्स, कॉमा लगा कर आपको देना है कितने नंबर चाहिए, टू। देखिए मतलब इस कंप्लीट जो सेल दिए हमने उसमें आप राउंड ऑफ कितने में करना चाहते हैं, डेसिमल पॉइंट के बाद कितने नंबर आना चाहिए, टू। थ्री लाना तो थ्री दे सकते हैं। तो आपने टू लाना तो देखिए यहाँ पे फाइव से ये गायब हुआ तो सिक्स, और सिक्स से गायब हुआ तो ये जो है वन यहाँ पे प्लस हो जाता है, मतलब जैसे जैसे हम माइनस करते हैं। तो ये देखिए हमने दिए थे क्या राउंड, राउंड में हमने सेल एड्रेस दिए और कितनी संख्या लाना वो हमको यहाँ देना पड़ता है नंबर डिजिट में, एंटर कर दिए तो ये आ गया राउंड। अब है S Q R T. S Q R T मतलब स्क्वायर रूट, ठीक है। एक पावर था जो स्क्वायर निकालने का काम कर रहा था और एक एस क्यू आर टी है जो स्क्वायर रूट निकालने का काम करता है। यहाँ लिख देते हैं मान लो नाइन्टी वन, नाइन्टी वन की जगह हम लिख देते हैं, ये देखिए इक्यासी किसका जो है, इक्यासी किसका पावर है, नाइन का, तो स्क्वायर रूट क्या निकालना चाहिए, नाइन। तो हमको सिंपल लगाना है S Q R T, bracket start करें, एस क्यू आर टी जो है उसके बीच में हमको नंबर लिखना है, तो हमने इक्यासी जहाँ लिखे उस सेल का एड्रेस लिखेंगे, कहाँ पे, फोर्टी नाइन, क्या लिखना है, D forty nine, bracket start and. देखिए अगर हम लिख देते हैं यहाँ पे उनचास, तो देखिए उनचास किसका है, सात का। यदि लिख देते हैं वन ट्वेंटी फाइव तो वन ट्वेंटी फाइव किसी का है ही नहीं। वन फोर्टी फोर लिख देते हैं, देखिए ट्वेल्व का है, ठीक है। ये देखिए इस प्रकार लिख देते हैं तो ये है ही नहीं किसी का। वन ट्वेंटी वन लिख देते हैं तो ग्यारह का है। तो जो भी जिसका मतलब जो संख्या लिखी उसका स्क्वायर रूट निकालना है तो हमने एस क्यू आर टी फंक्शन का उपयोग करे हैं। अब बात करते हैं रैंक की, तो रैंक फंक्शन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए यहाँ पे हम लिख देते हैं, जैसे मान लीजिए कोई बच्चे ने नाइन्टी फाइव परसेंट बनाया, किसी ने नाइन्टी फोर बनाया, किसी ने नाइन्टी, अब देखिए यहाँ पे हम जो है एट्टी टू लिख देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं नाइन्टी टू, यहाँ लिख देते हैं नाइन्टी एट और यहाँ लिख देते हैं हम एट्टी फाइव। अब इतने बच्चे हैं, इतने बच्चे में से अब इसके बदले में दस बच्चे भी हो सकते हैं, तो कंप्लीट रेंज हो गई, दस होंगे, दस रेंज हो, दस सेल की कंप्लीट रेंज हो जाएगी। पर हमारे पास मान लीजिए अभी पाँच ही बच्चे हैं, चलो छः कर लेते हैं, हम्म, यहाँ कर देते हैं हम नाइन्टी थ्री कर देते हैं। तो इसमें तो आप आसानी से बता सकते हैं टॉप रैंक में कौन है, नाइन्टी एट वाला, दूसरे में नाइन्टी फाइव है, तीसरे में आपका ये वाला है, चौथे में, पाँचवें में ये वाला और छठवें में। पर हम चाहते हैं कि इसमें से ज़्यादा संख्या भी हो जाए ऐसे बच्चों की, तो हम ऐसे रैंक बता सकते हैं कि क्लास में टॉप रैंक पे कौन आया है। तो उसके लिए यहाँ पे हम जो है रैंक फंक्शन का उपयोग करते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना, इक्वल लगाना है रैंक और ब्रैकेट स्टार्ट।
यहाँ दिया है देखो रेफरेंस मतलब नंबर दिया है, रेफरेंस दिया है और ऑर्डर दिया है। नंबर में आपको जिस सेल के सामने आप लगा रहे हो उस सेल का नंबर देना है, तो कौन सा है, डी फिफ्टी, डी फिफ्टी लगा दिए। उसके बाद कॉमा लगाना, फिर बोल रहा है रेफरेंस, और रेफरेंस का मतलब होता है जितने बच्चों का निकालना है उनकी सबकी रेंज को सिलेक्ट करना है। तो कैसे सेलेक्ट करेंगे, आपको लिखना है डी फिफ्टी लिखना है, कॉलन लगाना है और लास्ट वाले सेल का एड्रेस लिखना है जिसमें लिखा आई फिफ्टी, आई फिफ्टी। तो देखिए कंप्लीट रेंज सेलेक्ट हो गई। अब कॉमा लगा के बोल रहा है असेंडिंग चाहिए डिसेंडिंग, मतलब आपको उल्टे क्रम में चाहिए सीधे क्रम में, तो ये ऑप्शनल होता है, आप चाहे तो वन लिख सकते हैं यहाँ पे। चलिए मैं वन लिख देता हूँ और ब्रैकेट बंद कर देता हूँ। तो देखिए उल्टे क्रम में ये जो है मतलब क्या हो गया है, क्या लिखे था अपन ने, यहाँ देखिए, ये देखिए असेंडिंग में मतलब जो है शुरू से, मतलब 82 को पहले रैंक बताएगा, ठीक है, उसके बाद 85 को बताएगा, पर हम कर देते हैं जीरो यानी डिसेंडिंग में दिखाएगा। तो देखिए इसको जो है क्या बताया उनने, इसको उन्हें नंबर टू रैंक दे दिया। अब यही चीज़ आपको यहाँ लगाना पड़ेगा, ये जो है देखिए सिर्फ यहाँ चेंज क्या होगा, डी फिफ्टी की जगह क्या हो जाएगा ई फिफ्टी, सेल रेंज भी वही आएगी और जो ऑर्डर है वही भी वो भी आएगा। तो आपको इस चीज़ को क्या करना है, इस चीज़ को आपको फिक्स रखना है, मतलब बार बार ये बदलना नहीं चाहिए। तो आपको इसको सिलेक्ट करना है, इतने को सिलेक्ट करिए और कीबोर्ड से एफ फोर फंक्शन की को दबा दीजिए। तो आप देखिए ये जो है लॉक हो चुका है, डॉलर का निशान लग गया, इसका मतलब लॉक हो चुका है। एंटर करो। अब आप चाहे तो इसको पकड़कर ड्रैग कर सकते हो, क्या कर सकते हो, इस प्रकार से ड्रैग कर सकते हो। ध्यान से देखिए नंबर वन रैंक आ गई, नंबर टू आ गई, नंबर थ्री आ गई, नंबर फोर आ गई, नंबर फाइव, नंबर सिक्स, इस प्रकार से आप रैंक दर्शा सकते हो। और यहाँ कंडीशनल फॉर्मेटिंग का उपयोग करके आप क्या कर सकते हो, ये जो कंडीशनल फॉर्मेटिंग इसका उपयोग करके इसमें आप कलर भी कर सकते हो कि रैंक वन का कलर क्या होना चाहिए, ठीक है, सारी चीज़ हम तो देख चुके हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग वगैरह। तो ये हमारा होगा रैंक फंक्शन। आई होप आपको मैथ्स और ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड सारे फंक्शन काम यहाँ पे बन गए होंगे। इनको मैं एक बार मर्ज कर देता हूँ, आप प्रैक्टिस करके देख लीजिए बार बार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो फंक्शन है हमारे पास में वो है फाइनेंशियल फंक्शन, ठीक है। नेक्स्ट फंक्शन के नाम क्या है, फाइनेंशियल फंक्शन। फाइनेंशियल फंक्शन यहाँ पे देखने को मिलेंगे और ये हम जो है ज़्यादा नहीं देखेंगे, यहाँ एक दो फंक्शन बस है। इसके अलावा हमारे सारे फंक्शन बेसिक बेसिक सभी कंप्लीट हो जाते हैं। जैसे फाइनेंशियल फंक्शन भी हम अभी देख लेंगे, लॉजिकल टेक्स्ट है, डेट एंड टाइम है, लुकअप वाले रह जाते हैं वो हम प्रैक्टिस शीट में कर लेंगे। मैथ्स ट्रिग्नोमेट्री हो चुके हैं, ठीक है। चलिए पहला फंक्शन देखने को मिलेगा पीएमटी, मतलब यहाँ हम लिख देते हैं क्या, फोर्टी फोर लिख लेते हैं, फोर्टी फोर नंबर का है और इसका नाम है पी एम टी, ठीक है। तो पी एम टी फंक्शन क्या करेगा, ये इंटरेस्ट को कैलकुलेट करेगा। इंटरेस्ट मतलब ब्याज आता है ना, ब्याज, उसको कैलकुलेट करेगा। तो मान लीजिए आप जो है, आपके पास जो अमाउंट है, एक प्रकार से अगर मान लें तो आपके पास जो अमाउंट है कैसा है, जैसे मान लीजिए इंटरेस्ट रेट आपका कितना परसेंट है, इंटरेस्ट को कैलकुलेट करेंगे तो पाँच परसेंट इंटरेस्ट है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे क्या आ, आपके पास आ, कितने समय के लिए ले रहे हैं आप, तो एन पीरियड आ जाता है, ठीक है, और एक पी बी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपका बारह महीने के लिए आप ले रहे हो, ठीक है, उसके अलावा जो है इसमें पाँच हज़ार दे रहे हो। तो ये आपको बेसिक चीज़ें, ये तीन चीज़ें यहाँ पे होनी चाहिए, क्योंकि जब हम इसमें यहाँ पे क्या लगाएंगे, आ, जो पी एम टी फंक्शन लगाएंगे, तो आपको देखिए ब्रैकेट स्टार्ट करोगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा, रेट, जो रेट हम लिख चुके हैं, एन पीरियड है हमारे पास में, पी बी है हमारे पास में, बाकी दो जो है हमारे क्या है, ऑप्शनल है। तो इन चीज़ों को आप ज़्यादा लोड नहीं लेना, तीन चीज़ आपके पास में मुख्य रूप से होना चाहिए। तो देखिए हमारे पास पीएमटी फंक्शन करेगा क्या है, इंटरेस्ट रेट को कैलकुलेट करेगा, ठीक है। अब मान लीजिए इसके बदले में ज़्यादा अमाउंट भी हो सकता है, ठीक है। ज़्यादा अमाउंट का मतलब भाई आप जो है मोबाइल ले रहे हो, मान लीजिए आपने एक मोबाइल लिए आ, कितने हज़ार का, पंद्रह हज़ार का, ठीक है, और पंद्रह हज़ार को आप बारह महीने में जो है पे कर रहे हो पाँच परसेंट ब्याज के साथ में, तो आपको एक महीने की इंस्टॉलमेंट कितनी आएगी, ये चीज़ आपको निकालना है। तो उसी के लिए यूज़ होता है पीएमटी फंक्शन। तो आपको सिंपल क्या करना है, पीएमटी ब्रैकेट स्टार्ट करना है, ब्रैकेट स्टार्ट करके रेट, रेट मतलब ये देखिए पाँच परसेंट और पाँच परसेंट लग रहा है एक महीने का, तो डिवाइड बारह कर दीजिए, एन पीरियड कितना है ये वाला, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ माइनस में देना है ये वाला एड्रेस और आपको ब्रैकेट बंद करना है। तो आप ध्यान से देखिए यहाँ पे हर महीने आपको कितनी किस्त आ रही है, बारह सौ चौरासी। अभी डॉलर में आ रहा है तो इसकी दिक्कत नहीं है। यहाँ आपको डाटा टाइप दिख रहा है, इसको कॉमा जो फॉर्मेट है वो कर दोगे तो बारह सौ चौरासी रुपये हर महीने आपको देना है। अब बारह सौ चौरासी रुपये हर महीने देना है तो आपको पंद्रह हज़ार तो था, पर ब्याज कितना आएगा, पाँच परसेंट, तो पंद्रह हज़ार में पाँच परसेंट आएगा, इसका मतलब हर महीने की किस्त कितनी आ रही है, बारह सौ चौरासी। तो इन दोनों का गुणा करके देखते हैं हमको बारह महीने में कितना देना है। तो इस सेल का एड्रेस इंटू इस सेल का एड्रेस, तो देखिए इंटू ये मैनुअली लगा है, इसके मतलब जो है Formula लगा लिए, तो आपको चार सौ नौ रुपये यानी कि चार सौ दस रुपये एक्स्ट्रा लगेंगे एक साल में, ठीक है। तो ब्याज कितना आ गया, ब्याज आप क्या आ गया, इन दोनों को माइनस कर दीजिए, पंद्रह हज़ार में से जो है पंद्रह हज़ार को माइनस, तो आपका चार सौ नौ यानी चार सौ दस रुपये आपका ब्याज आ गया। तो पीएमटी फंक्शन ने करा क्या, पीएमटी फंक्शन का काम होता है मुख्य रूप से अगर कोई चीज़ आप लोन पे लेते हो, जो भी चीज़ है, तो आपने बारह महीने की ईएमआई बनाए हैं पाँच परसेंट रेट के साथ में, तो आपको हर महीने की ईएमआई कितनी देनी होगी, और ईएमआई के बाद आपको जो है मतलब आप एक प्रकार से ये भी देख सकते हैं कि टोटल अमाउंट आपका कितना जाएगा, मतलब पंद्रह हज़ार का मोबाइल लिए तो एक्स्ट्रा आपको कितना देना होगा, ये चीज़ आपको देखना है। तो आपको पीएमटी फंक्शन का यूज़ करना है जो कि फाइनेंशियल फंक्शन होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। इसके लिए आपको रेट होना ज़रूरी है, एन पीरियड मतलब कितने समय के लिए लेना ज़रूरी है, और हर महीने का ब्याज था इसलिए हमने क्या लगाए थे, डिवाइड बारह करें, और ये माइनस में आपको इस प्रकार से फंक्शन लेना है, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा कैलकुलेट होकर यहाँ पे। इसको आपको अच्छा आप ये भी समझ रहे होंगे कि यहाँ डॉलर का निशान आ रहा है तो हमारी रुपीज़ का निशान कैसा आएगा, रुपीज़ का निशान भी ला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसको आप सेलेक्ट करिए जहाँ पे लाना है, और ये जो दिख रहा है आपको करेंसी अकाउंटिंग फॉर्मेट, इसमें जाना है, मोर अकाउंटिंग फॉर्मेट में जाना है, और अकाउंटिंग में जाके आप सिंबल में जाओगे तो यहाँ पे आपको हिंदी आएगा, इंग्लिश मतलब इंडिया करके आएगा। तो आप नीचे चलोगे तो देखिए यहाँ पे आपको इंग्लिश इंडिया करके कुछ दिखेगा, तो आप उसको क्या कर सकते हो, सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। इंग्लिश इंडिया को आप ढूंढ लीजिए यहाँ से, ठीक है। तो आपको जो है अपना खुद खुद का जो फॉर्मेट है वो मिल जाएगा। यहाँ ध्यान से देखिए, कस्टम सिंबल में नहीं, कस्टम सिंबल में नहीं मिलेगा, ये मिलेगा आपको करेंसी में ही। करेंसी में ही आप चलोगे तो देखिए इंग्लिश इंडिया दिख रहा है क्या, इंग्लिश इंडिया यहीं कहीं दिखेगा आपको। यहाँ नीचे चलते थोड़ा सा रुपीज़ वाला जो सिंबल है वो आपको नज़र आ जाएगा, यहाँ पे आप थोड़ा सा ढूंढोगे तो, ठीक है। चलिए यहीं कहीं आने वाला है। रुपीज़ वाला सिंबल आप ध्यान से देख लेना, यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो आप उसे क्या कर सकते हो, अपना खुद का सिंबल बना सकते हो, यहाँ से आप ढूंढ लेना, ठीक है। जैसे मान लीजिए यूरो आपको लाना है तो यूरो आप ला सकते हैं, या फिर अन्य कोई सिंबल भी आप यहाँ से ला सकते हो। तो देखिए ये देखिए हिंदी, इसको मैं क्लिक करूँगा और ओके करूँगा तो आप देखिए यहाँ रुपीज़ का सिंबल आ गया। तो आप अपनी करेंसी सेलेक्ट करके रखिए, डॉलर नहीं करना तो ऐसे भी कर सकते हो, और नहीं तो आपको कुछ नहीं करना तो आप कॉमा स्टाइल में भी, तो ये सबसे अच्छा तरीका है। तो P M T I hope आपको समझ में आया होगा, ये फाइनेंशियल फंक्शन है। दूसरा जो फंक्शन है जिसका नाम होता है डीबी फंक्शन, और डीबी फंक्शन का मतलब क्या होता है, डीबी फंक्शन आप इस प्रकार समझ सकते हैं। नेक्स्ट जो है 45 नंबर इसको डाल देते हैं, इसका नाम है डीबी फंक्शन। और डीबी फंक्शन जो है क्या करेगा, आ, जैसे डेप्रिसिएशन आपने सुने ना, डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है, डेप्रिसिएशन का मतलब होता है ह्रास। ह्रास अब ह्रास कैसे, सिंपल सी बात, आप कोई नई चीज़ खरीदते हो, मान लीजिए आप एक, आपने एक लैपटॉप खरीदे, लैपटॉप खरीदे आपने पचास हज़ार का। अब उस पचास हज़ार के लैपटॉप में एक साल बाद आप बेचने निकालोगे तो उसके रेट में कमी आती कि नहीं, बिल्कुल आएगी। सिंपल सी बात, कमी क्यों आएगी, क्योंकि थोड़ा बहुत चल जाएगा वो, ठीक है, उसमें थोड़ा बहुत स्क्रैच वगैरह आ जाती है, ठीक है, उसका टाइम पीरियड गुजर जाता है, तो उसमें जो कमी आती मूल्य में, वो कमी को ही हम क्या बोलते हैं, उसको डेप्रिसिएशन बोलते हैं, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं ह्रास, यानी मूल्य ह्रास। तो उस मूल्य ह्रास को ही चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, डीबी फंक्शन का यूज़ करते हैं। अब कैसे, मान लीजिए हमने उदाहरण के तौर पे क्या करें हैं, यहाँ पे एक आ, हमने एक लैपटॉप लिए, क्या ली हैं, एक लैपटॉप ली हैं, एक लैपटॉप ले लेते हैं हम यहाँ पे, और इस लैपटॉप की कीमत हमारी शुरुआत में है पचास हज़ार। उसके अलावा जब हम इसको आ, लाइफ इसकी जो है कितनी, पाँच साल, ठीक, पाँच साल हम चलाएंगे, और इसकी जो साल्वेज वैल्यू है, साल्वेज वैल्यू का मतलब होता है एंडिंग वैल्यू, मूल्य ह्रास के बाद जो पाँच साल बाद जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी इसकी, पंद्रह हज़ार।
ध्यान रखिए लैपटॉप की शुरुआती कीमत कितनी है, पचास हज़ार, एंडिंग पे जो कीमत कितनी है पंद्रह हज़ार, कितने साल में, पाँच साल में। तो इसी को हम यहाँ पे निकालते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ लिख देते हैं क्या, हम लिख देते हैं ईयर और यहाँ हम लिख देते हैं डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे एक सीट के अनुसार देख लेता हूँ। तो ईयर पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, पाँचों साल में जो ईयर मतलब जो कमी है वो क्या आनी चाहिए, तो हम लगाएंगे डीबी। तो डीबी लगाए, डीबी फंक्शन हम लगाते हैं तो यहाँ पे आपको ब्रैकेट स्टार्ट करना, ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद कॉस्ट यानी कि जो शुरुआती कॉस्ट है उसकी सेल की वैल्यू दे, मतलब रेफरेंस देना या एड्रेस देना, ई सिक्सटी, तो हमने दे दिए ई सिक्सटी, कॉमा लगाए, लाइफ, लाइफ कितनी है पाँच साल, ये दे दिए, कॉमा पीरियड यहाँ पे हमने दिए हैं पीरियड ऑफ, अच्छा पहले हमको देना है लाइफ के बाद यहाँ देना है साल्वेज वैल्यू, साल्वेज वैल्यू ये वाली, कॉमा लगा, लाइफ कितनी है पाँच, ठीक है। और पीरियड की अगर बात करें तो पीरियड में आपको पहले साल का निकालना है, दूसरे का निकालना है, तीसरे का निकालना है। तो ये आप ध्यान से यहाँ देखिए, आपको यहाँ पहले पर क्लिक करना है जिसमें आपको फर्स्ट लिखा है और ब्रैकेट को बंद, एंटर। तो आप ध्यान से देखिए पहले साल का जो मूल्य ह्रास आ गया वो आ गया आपका कितना, दस हज़ार सात सौ। सब में से सेलेक्ट करके कॉमा स्टाइल कर दो तो ये हमारा नॉर्मल आ जाएगा। इसका मतलब है जब एक साल बाद आप बेचने जाओगे तो दस हज़ार सात सौ रुपये माइनस करके यानी कि वही थर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास ये लैपटॉप आपका बिकेगा। इसी प्रकार दूसरे साल कितनी कमी आएगी, तीसरे साल कितनी कमी आएगी, चौथे साल, पाँचवें साल, तो इसी को हम निकाल रहे हैं किससे, डीबी से। फिर से निकालें, इक्वल डीबी ब्रैकेट कॉस्ट की जो एड्रेस, मतलब देखो देखिए यहाँ पे कॉस्ट का जो सेल एड्रेस ये दे दिए, साल्वेज वैल्यू का ये दे दिए, लाइफ का ये दे दिए, कॉमा लगाए तो सेकंड ये पीरियड है दूसरी साल का, तो दूसरी साल में इसका जो आ गया है आठ हज़ार आ गया, तो आठ हज़ार नेक्स्ट आ गया, यानी कि दोनों को जोड़कर आप कम कर लीजिए, दो साल बाद जब बेचोगे तो इसकी वैल्यू में इतनी कमी आ जाएगी। ऐसे ही तीसरे साल, तीसरे साल के लिए फिर डीबी लगाइए, डीबी लगा के आप क्या करिए, कॉस्ट कॉमा फिर साल्वेज वैल्यू कॉमा लाइफ यहाँ देना है और पीरियड में आपको तीसरे साल देना है, ब्रैकेट बंद। तो देखिए छः हज़ार की कमी आ जाएगी। इस प्रकार से आप ध्यान रख सकते हैं। चौथे साल में भी आप वैसे निकाल लीजिए। चलिए यहाँ पे मैं cost comma salvage value comma life, उसके बाद आपको कॉमा में देना है चौथा साल, ठीक है। ये देखिए पाँच हज़ार और फिर से आपको नेक्स्ट एक निकालना है डीबी, ब्रैकेट स्टार्ट करिए और यहाँ आपको निकालना है क्या, कॉस्ट कॉमा लगाए साल्वेज वैल्यू कॉमा लाइफ और कॉमा लगा के आपने दे दिए पीरियड। तो आप देखिए ये हम कर देते हैं नॉर्मल, देखिए ये जो आए रेगुलर हर वर्ष आपकी कमी आई है मूल्य में, क्योंकि धीरे धीरे जब मूल्य में कमी आती है तो ह्रास भी कम होने लगता है। ऐसा नहीं कि हर साल आपकी दस हज़ार में कमी आएगी, इसका मतलब है दस हज़ार की कमी आएगी हर साल में तो पाँच साल बाद तो उस लैपटॉप की कीमत जीरो हो जाएगी, पर वो कुछ ना कुछ तो बचेगा, तो उसकी कीमत जो रहती बची वाली वो कहलाती है साल्वेज वैल्यू। अब इन सब का टोटल निकाल लीजिए, टोटल सम से निकालते हैं तो देखिए लगभग पैंतीस हज़ार, देखो पैंतीस हज़ार की कमी आई तभी तो पंद्रह हज़ार बचे, मतलब पचास में से पंद्रह गायब करो तो क्या बचेगा पैंतीस, तो पैंतीस हज़ार के मूल्य ह्रास में मूल्य ह्रास आ गया है पाँच साल में और अब वैल्यू बची है पंद्रह हज़ार, तो दोनों को माइनस करके भी देख सकते हैं, देखिए पैंतीस हज़ार आ रहा है। तो ये है आपका D B function. I hope आपको समझ में आया होगा डी बी फंक्शन क्या होता है, फिर से समझ लीजिए। कोई भी चीज़ है जब हम खरीदते हैं तो उसकी लाइफ एक जो रहती है तीन साल चार साल बाद उसके मूल्य में जो कमी आती है उसे बोलते हैं मूल्य ह्रास। उसी को निकाल रहे हैं हम क्या डी बी फंक्शन से। इसका मतलब लास्ट की जो वैल्यू बची होती है उसके साल्वेज वैल्यू बोलते हैं। लाइफ तो आपको समझ में आ गई, लैपटॉप की जो शुरुआती कॉस्ट थी वो भी समझ में आ गई। ठीक, फाइनेंशियल फंक्शन के अंतर्गत एक और फंक्शन है हमारे पास में जिसका नाम है फोर्टी सिक्स नंबर का है वो एफ बी, फ्यूचर वैल्यू निकालने के लिए। फ्यूचर वैल्यू फंक्शन क्या होता है, आप आर डी आपने सुने होंगे, रिकरिंग डिपॉजिट सुने होंगे, या फिर आप प्रीमियम भरते हो इंश्योरेंस का तो भी वो सुने होंगे। तो प्रीमियम आपसे कोई भी जो एजेंट ले बोलता है, बताता है कि साल में आपको दस हज़ार देना है या फिर बारह हज़ार देना है, और कब तक देना है, भाई पंद्रह साल तक देना है। तो आपको करना क्या होगा, उसको ब्याज भी बताएगा। तो पंद्रह साल बाद वो अमाउंट आपका कितना मिलेगा, तो एफ बी मतलब होता है फ्यूचर वैल्यू। तो फ्यूचर वैल्यू आपको देखना है तो उसके लिए आपको लगाना पड़ता है एफ बी फंक्शन। तो आपको यहाँ दो चीज़ें, तीन चीज़ें होना ज़रूरी है। कौन कौन सी, एक तो आपका प्रीमियम अमाउंट होना चाहिए। प्रीमियम, ऐसा मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, प्रीमियम अमाउंट कितना है आपका, मान लीजिए दस हज़ार रुपये साल का है, ठीक है। और जो ईयर है कितने साल तक पे करना है, पंद्रह साल तक पे करना है। और इंटरेस्ट रेट क्या रहेगा वो भी आपको पता होना चाहिए। इंटरेस्ट रेट आपका आठ परसेंट होना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया आपकी तीन चीज़ें, एक तो अमाउंट होना चाहिए, एक कब तक हाँ, करना जमा वो होना चाहिए, दूसरा इंटरेस्ट रेट होना चाहिए। तो आपको सिंपल यहाँ क्या लगाना है, equal F B bracket start करना है। यहाँ देखिए रेट, रेट लगाना है ये वाला। अब रेट में डिवाइड करके बारह कब लगाना, जब यहाँ मंथ के लिए निकालना हो, मंथ के लिए निकालना यानी बारह महीने के लिए कर रहे हैं तो बारह महीने का ब्याज निकाल सकते हैं, तो डिवाइड करके बारह लगाना। पर हम निकालना है ईयर के लिए, तो आपको डिवाइड में कुछ नहीं लगाना। कॉमा पी एम टी, ये देखिए ये आपको निकालना है ये वाला, ठीक, मतलब एन पीरियड निकालना पहले ये वाला, एन पीरियड मतलब पंद्रह साल, ये नेक्स्ट जो है एन पीरियड, पी एम टी आपको देना ये, और दो बार कॉमा लगाना है और आपको लेना है वन, मतलब आपको शुरुआत से इंटरेस्ट चाहिए या फिर कंप्लीट आपको पंद्रह साल के बाद इंटरेस्ट चाहिए, तो आपको शुरुआत से ही इंटरेस्ट चाहिए, तो आप जो है वन लिख दीजिए, और नहीं तो आप जो है वहाँ पे जीरो लिख सकते हैं। ये समझ में आया। पहले में हमने दिए इंटरेस्ट रेट, दूसरे में हमने दिए हैं पीरियड, तीसरे में हमने दिए अमाउंट, और दो कॉमा लगा के हमने क्या दे दिए हैं, मतलब बीच वाली जो ऑप्शनल चीज़ें थी उसको कॉमा लगा के हमने हटा दिए हैं और वन हमने दे दी कि अभी जब हम जमा कर रहे हैं तभी से हमारा ब्याज शुरू हो जाए। यदि हम जीरो देते हैं तो एंडिंग में ब्याज आएगा। एंटर करो तो आप यहाँ इसको कॉमा स्टाइल कर दो। कॉमा स्टाइल करोगे दो लाख तिरानवे हज़ार दो सौ बयालीस रुपये हमारा जो है पंद्रह साल बाद, हर साल दस हज़ार रुपये पे करेंगे पंद्रह साल तक, तब ये अमाउंट हमारा मिलेगा वापस आठ परसेंट रेट के हिसाब से, ठीक है। जबकि हम जमा कितना कर रहे हैं पंद्रह साल में, डेढ़ लाख, पर हमको मिलेगा क्या, दो लाख तिरानवे हज़ार, ठीक है। लगभग एक लाख के आसपास हमारा जो है, मतलब कितना बन रहा है, ढाई लाख, यानी कि डेढ़ लाख के आसपास हमारा जो है ज़्यादा बन रहा है, यानी तीन लाख के आसपास मिल रहा है हमको, तो डेढ़ लाख हमको एक्स्ट्रा मिलेगा, ठीक। यदि हम यहाँ कर देते हैं दस परसेंट, चलिए यहाँ मैं दस परसेंट कर देता हूँ तो हमारी वैल्यू प्लस हो जाएगी। देखिए यदि हम यहाँ पंद्रह साल की जगह बीस साल कर देते हैं तो हमारी वैल्यू और प्लस हो जाएगी। दस हज़ार की जगह अगर हम पंद्रह हज़ार रुपये हर साल पे कर रहे हैं, देखिए हमारी वैल्यू और प्लस हो जाएगी। तो जैसे जैसे ये प्लस हो रही है वैसे वैसे हमारा जो है एफ फंक्शन यानी जो फ्यूचर वैल्यू है वो हमारी चेंज हो रही है, ठीक है। आई होप आपको फ्यूचर वैल्यू समझ में आई होगी। इसके अलावा कुछ और फंक्शन है वो हम जो है प्रैक्टिस शीट में देखेंगे। यहाँ हमारे लगभग लगभग जो है Formula जो टैब है उसके बेसिक जो कैटेगरी है वो हमने देख चुके हैं, ठीक है। अब इसके बाद मैं आपको पूरी कंप्लीट प्रैक्टिस शीट हल करवाऊंगा। तो अगर आपको ये चीज़ें बेसिक बन जाएगी तो आपको प्रैक्टिस शीट हल करने में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होने वाली है। तो यहाँ जितनी भी चीज़ें मैंने पढ़ाया हूँ, देखिए मैंने कौन कौन सी चीज़ें आपको पढ़ाया हूँ। बेसिक फंक्शन पढ़ाया हूँ, लॉजिकल फंक्शन पढ़ाया हूँ, टेक्स्ट फंक्शन पढ़ाया हूँ, डेट फंक्शन, डेट और टाइम फंक्शन। इस प्रकार से आप जो है इसको मैं मर्ज कर देता हूँ तो आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे ये तो ये चीज़ें आपको समझ में आई होगी। Time function, maths, trigonometry, financial function यहाँ पे हमने देखे कितने फाइनेंशियल फंक्शन हमने देखे हैं, लगभग लगभग तीन, ठीक है। यहाँ पे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो, जो कि आपको बहुत काम के आने वाले हैं। और यहाँ हमारे टोटल जो फंक्शन होगा है फोर्टी सिक्स, यानी कि लगभग फिफ्टी हमने यहाँ पे देख लिए हैं। तो फिफ्टी हमारे बहुत होते हैं और कुछ और एक्स्ट्रा आएंगे तो वो हम कहाँ देख लेंगे, हम देख लेंगे प्रैक्टिस शीट में। तो इसके जस्ट बाद प्रैक्टिस शीट देखना ना भूलें और इसको भी आप अच्छे से देख लीजिए। और इसके अलावा यदि आप CPCT की तैयारी कर रहे हैं तो आप जो है इसमें Telegram जो चैनल है उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। देखिए यहाँ पे Telegram चैनल है SSW education PDF, इसमें पीडीएफ भी आपको मिलेगी, करंट जो वीडियो आ रहा है उसके। पुरानी पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए कुछ जो स्टेप्स है उसको फॉलो करना होता है, पर अभी के जो पीडीएफ है वो आपको जो है यहाँ पे देखने को मिलेगी। और यहाँ आप ध्यान से देखें, क्वेश्चन आपको मिलते हैं, उनका डिस्क्रिप्शन मिलता है, तो ये भी आपको बेसिक चीज़ें, वीडियो की लिंक है, पीडीएफ की लिंक है, कुछ इंपॉर्टेंट लिंक आपको, वैकेंसी की लिंक, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिलती है। तो आप इस चैनल से ज़रूर ज्वाइन हो जाइए, जिसका नाम है Sarkar Study Waves. यहाँ पे देख सकते हैं जो यूज़र नेम है और नाम आप इस प्रकार देख सकते हैं, ठीक है। तो होगा Telegram की बात। अगर आप जो है यहाँ पे यूट्यूब में मतलब चैनल को सब्सक्राइब कर लिए इस वाले को तो अच्छी बात है, नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर ले। और एक और चैनल है यहाँ पे जिसमें मैं कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स आपको बताता हूँ। इंपॉर्टेंट टिप्स से मतलब जैसे आपको अपनी डेली रूटीन कैसे मेंटेन करना है, कुछ बेसिक चीज़ें, शॉर्टकट वगैरह, ये चीज़ें, इसके लिए भी एक चैनल है जिसका नाम है अरविंद टिप्स। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, इस पर इसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों तक इसको शेयर करिए। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट जो टैब है और नेक्स्ट जो भी हमारे टॉपिक है उसके साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।